कैसे हो दोस्तों आप सब? बढ़िया? हाँ सर बढ़िया। स्वागत है बेटा, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस नए सफर में, इस नए बैच में, क्योंकि ये बैच बेटा हम कंडक्ट कर रहे हैं हंड्रेड परसेंट ऑनलाइन मोड में। जी हाँ, कोविड को देखते हुए फाइनली हमने डिसीजन लिया कि इस बार हम हंड्रेड परसेंट ऑनलाइन मोड में इस बैच को कंडक्ट करेंगे। हालांकि कुछ हमारे पास फेस टू फेस स्टूडेंट्स भी हैं जो इस बैच को अटेंड कर रहे हैं, लेकिन उनकी क्वांटिटी बहुत ही इस बार कम है। बट आप लोगों की क्वांटिटी ज़्यादा होनी चाहिए, आप लोगों का साथ ज़्यादा होना ज़रूरी है। और इसी सफ़र में, इसी बैच में मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं दोस्तों। हम लोग एक साथ यहां पर मिले हैं बेटा, आप और मैं एक साथ जुड़े हैं और एक साथ इकट्ठे हुए हैं ताकि हम समझ सकें और आसान बना सकें। To understand and to make easy this very very popular subject known as indirect taxation. यहां पर हमारे पास दो चीजें होंगी बेटा आईडीटी के अंदर, gst भी होगा और कस्टम भी होगा। कस्टम का मार्क्स वेटेज थोड़ा सा कम होगा। क्या बोला मैंने? कस्टम का मार्क्स वेटेज कम होगा, लेकिन वॉल्यूम बेटा अपने आप में उसमें बहुत है। लेकिन आप लोगों को वॉल्यूम से डरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मैं आपके साथ हूं और मैं आपके साथ बेटा हमेशा हूं, इसलिए आपको डरने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। हम हर जितना भी वॉल्यूम हो चाहे, हम हर कॉन्सेप्ट को समझा देंगे। मुझे बताओ बेटा, आपके लिए टफ क्या होता है? What is tough? What is the definition of tough? Tough बेटा वो चीज है जो आपको समझ में नहीं आई। What is tough? Tough is something which you don't know. नहीं पता है तो टफ है। बट बेटा जिस दिन वो चीज आपको समझ में आ जाती है, वो चीज आपके लिए बहुत आसान बन जाती है, फिर वो टफ नहीं रहती है। जो चीज हमें आती है वो आसान है, पर जो चीज हमें नहीं आती, हमें रॉकेट साइंस नहीं पता, तो हमें लगता है रॉकेट साइंस तो बहुत टफ है, है ना? लेकिन वो टफ नहीं है उन लोगों के लिए जिनको वो समझ में एक बार आ गया, वो उसमें आगे रिसर्च कर सकते हैं क्योंकि वो उन्हें समझ में आ गया। यानी एक बार अगर हमें कोई चीज समझ में आ गई बेटा, तो वो हमारे लिए आसान बन जाएगी। और यही मेरा एकमात्र ऑब्जेक्टिव, एकमात्र गोल रहेगा इस पूरे बैच के दौरान कि मैं आप लोगों के लिए चाहे gst हो चाहे कस्टम्स हो, एक एक कॉन्सेप्ट, एक एक प्रोविजन आसान बना सकूं। और आपको नहीं केवल समझा सकूं, बल्कि आपको पढ़ाऊंगा भी। बेयर एक्ट, बेयर एक्ट से बेटा आपको एक एक चीज में कोरिलेट करके दिखाऊंगा। ना ही सिर्फ दिखाऊंगा और पढ़ाऊंगा बेटा, बल्कि आपको मैं याद भी कराऊंगा। हमारी मेमोरी टेक्निक्स जिंदाबाद होती हैं हमेशा, आप पिछले बच्चों से पूछ सकते हैं, मेमोरी टेक्निक्स के थ्रू भी आपको मैं याद करवा कर चलूंगा। यानी हम कहानियां सुनाएंगे आपको, हम मेमोरी टेक्निक्स आपको देंगे, ताकि एंड टाइम जब रिवीजन की बात आएगी, जब पेपर क्रैक करने की बात आएगी, तो बेटा पेपर क्रैक करने के लिए, एग्जाम पास करने के लिए बाय हुक और बाय क्रुक हमें अपनी पूरा हंड्रेड परसेंट लगाना होता है। इसलिए हम आपको ना ही केवल एनालिसिस करने में, इंटरप्रिटेशन निकालने में उस्ताद बनाएंगे, बल्कि एग्जाम क्रैक करने की भी पूरी प्रिपरेशन करवाएंगे। बोलो हाँ कि ना? हाँ सर। मजा आ रहा है? हाँ सर। मैं चाहूंगा कि इस पूरे बैच के दौरान, इस पूरे कोर्स के दौरान जो हम पढ़ने वाले हैं, आप लोग मेरा हर एक शब्द बहुत ध्यान से सुनेंगे। क्या बोला मैंने? ईच एंड एवरी वर्ड बेटा जो मैं बोलने वाला हूं वो आप लोगों के लिए एक लाख रुपए का होने वाला है। Each and every word will gonna equals to one lakh rupees for you. और ये बात मैं मजाक नहीं बोल रहा हूं, बहुत सिंसियरली और सीरियसली बोल रहा हूं कि जो भी मैं बोल रहा हूं बहुत ध्यान से उसे सुनना है, चाहे पहली क्लास हो चाहे आखिरी क्लास हो बेटा, चाहे वो बीच की कोई क्लास हो। इसलिए बेटा आपको ये मेक श्योर करना है कि आप जब भी क्लास ले रहे होंगे प्रॉपर साइलेंस और प्रॉपर प्लेस पर बैठकर ले रहे होंगे। यानी अगर आप बेटा लैपटॉप पर पढ़ रहे हैं तो लैपटॉप आप अपने रूम में लेकर जाएंगे, गेट बंद करेंगे और अच्छे से पढ़ाई करेंगे। दोनों ईयरफोन आपके कान में होने चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप पप्पा मम्मी दीदी भैया के बीच में बैठकर क्लास देख रहे हो, एक कान में आपकी ईयरफोन लगा हुआ है और दूसरे कान से ईयरफोन निकला हुआ है, बातें चल रही है, क्लास चल रही है, बातें चल रही है, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। या फिर क्लास चल रही है बेटा लेकिन हम तो मोबाइल पर अपने फ्रेंड के साथ चैटिंग कर रहे हैं, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो जिस वक्त क्लास चल रही है सिर्फ क्लास चल रही है, मैं कॉन्सेप्ट पढ़ा रहा हूं, पूरा कॉन्सेंट्रेशन बेटा आपका उस कॉन्सेप्ट पे होना चाहिए। फिर अगर कोई शोर मचा भी रहा है तो आप उसे चुप करा के बिठा देंगे कि देख मैं पढ़ाई कर रहा हूं, डोंट डिस्टर्ब मी। आपका छोटा भाई बहन अगर आपको मस्ती कर रहे हैं, परेशान कर रहे हैं, तो उनको आपको चुपचाप बिठा देना है। प्लीज ये आप कोशिश कीजिएगा कि बेटा आप हंड्रेड परसेंट इन क्लासेस का फायदा उठा सको। मेरी पूरी कोशिश यह रहेगी कि मैं आपको बेटा हंड्रेड एंड टेन परसेंट कंटेंट दूं, हंड्रेड एंड टेन परसेंट जो मुझे आता है वो डिलीवर कर सकूं, आप लोगों को सिखा सकूं। एज अ गुरु मेरा धर्म क्या है बेटा, गुरु के तौर पर मेरा धर्म है आपको हंड्रेड परसेंट नॉलेज डिलीवर करना, कुछ भी छोड़ना नहीं है मुझे। मैं आपको एक्सपर्ट बनाना चाहता हूं इस सब्जेक्ट का।
और अगर आपको एक्सपर्ट बनना है, आप चाहते हो कि जितना मैं डिलीवर करूं वो आप लोग सीख पाओ, तो उसके लिए बेटा आपको भी हंड्रेड परसेंट कॉन्सेंट्रेशन रखना बहुत बहुत जरूरी होगा, है ना। तो मस्ती के बीच में क्लास अटेंड नहीं होगी, चैटिंग करते हुए क्लास अटेंड नहीं होगी। जितना अच्छा रिस्पॉन्स आप दोगे बेटा, जितना अच्छा पढ़ाई आप करोगे, आपके मैसेजेस मुझे इस क्लासेस को अटेंड करने के बाद मिलेंगे, अकॉर्डिंगली हर आने वाली क्लास में उतना ही मजा मुझे आपको डिलीवर करने में आएगा। अगर मुझे लगेगा स्टूडेंट्स को मजा नहीं आ रहा है, स्टूडेंट पढ़ नहीं रहे हैं अच्छे से, उनको समझना ही, समझने में मतलब प्रॉब्लम हो रही है, तो फिर मुझे भी मजा नहीं आएगा पढ़ाने में। फिर मुझे ऐसा लगेगा कि बेटा आपका पार्टिसिपेशन नहीं है। आपका पार्टिसिपेशन जितना ज्यादा होगा, जितनी ज्यादा क्वेरीज, जितने ज्यादा कंसर्न्स आप रेज करोगे, हालांकि मैं पढ़ाऊंगा तो क्वेरीज नहीं आएंगी, बट बच्चे का दिमाग होता है ना, आगे सोचता है वो, तो वो आगे सोचने वाली बात जब मुझे दिखाई देगी आप लोगों के अंदर, आपके मैसेजेस के अंदर, तो मुझे मजा आएगा। मुझे लगेगा कि हाँ बच्चा सोच रहा है आगे, यानी वो मेरी बातों को ढंग से सुन रहा है, उसको आगे के कॉन्सेप्ट्स नजर आ रहे हैं, रिसर्च माइंड डेवलप होने लग जाता है बेटा। और वो रिसर्च मैं आपको करवाऊंगा, बेयर एक्ट के साथ पढ़वाऊंगा बेटा, आप खुद बेयर एक्ट को ड्राफ्ट करोगे, ये मेरी गारंटी है आपसे। बस आपको भरोसा रखना है। भरोसा एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है बेटा, ट्रस्ट। और मैं ज्यादा ट्रस्ट नहीं मांग रहा हूं बेटा, मैं सिर्फ कह रहा हूं आठ से नौ क्लास, कितनी, एट टू नाइन क्लासेस आपको पैशंस के साथ, धैर्य के साथ सुनना है और समझना है। एक बार अगर मैंने बेस बना दिया, एक बार अगर मैंने बेस बना दिया, मैं आपको गारंटी देता हूं कि टेंथ lecture में आप लोग मजे कर रहे होंगे। और टेंथ lecture के बाद बेटा आप लोग नहीं केवल मजे कर रहे होंगे, बल्कि आप लोग आगे से आगे सोच रहे होंगे कि साहब अब ये नहीं, अब ये होगा, अब ये नहीं, अब ये होगा, अब ऐसा हो सकता है। आप लोगों को मजा आ रहा होगा, आप लोग इंटरप्रिटेशन कर रहे होंगे लॉ का, आप लोग लॉ को इंटरप्रेट कर रहे होंगे टेंथ lecture से, ये मेरी गारंटी है आपको। बस आपको एट से नाइन लेक्चर्स का टाइम मुझे देना है। किसी भी रिलेशनशिप में बेटा, ये आपके और मेरे बीच का क्या है, रिलेशनशिप है, और किसी भी रिलेशनशिप को बिल्ड होने में थोड़ा सा टाइम लगता है। बस वो टाइम मैं आप लोगों से मांग रहा हूं, वो टाइम आप लोगों को मुझे दे देना है बस, और मुझे कुछ नहीं चाहिए आपसे। ये टाइम अगर आपने दे दिया, ये रिलेशनशिप अगर बिल्ड हो गया तो बहुत मजा आने वाला है, इस बात की गारंटी मेरी, ठीक है। हाँ सर, तो बेटा अब हम शुरू करेंगे हमारा सेशन, यानी फाइनली अब हम पढ़ना चालू करने वाले हैं। पहले हम gst कंप्लीट करेंगे क्योंकि gst एक मेजर पोर्शन रखता है, एंड देन आफ्टर हम बेटा आपके कस्टम्स के ऊपर चलेंगे, ठीक है। तो जिस भी भगवान को आप मानते हो, जिस भी गॉड में आप विश्वास रखते हो, हम फटाफट से प्रार्थना करेंगे और ये कहेंगे कि हे भगवान, सभी बच्चे मेरे साथ साथ बोलेंगे कि हे भगवान, हमें इतनी शक्ति देना, एनर्जी देना, हमें इतना नॉलेज देना और हमें इतना धैर्य देना, पैशंस हमें देना कि हम इस पूरे सफर को सफलतापूर्वक, क्या बोला मैंने, इस पूरे सफर को सफलतापूर्वक पूरा कर सकें।
ठीक है, सफलतापूर्वक अचीव कर सकें इस पूरे सिलेबस को, इस पूरे कोर्स को और इस पूरे बैच को कंप्लीट कर सके बिना किसी प्रॉब्लम के, सारे सब्जेक्ट्स को, सारे कॉन्सेप्ट्स को, बेटर से सारे कॉन्सेप्ट्स को समझ सकें। ठीक है, आप लोगों को तो सारे सब्जेक्ट्स ही बोलना है क्योंकि आप लोगों को तो बेटा सारे सब्जेक्ट पढ़ने हैं। हालांकि मैं बोलूंगा कि मैं प्रार्थना करूंगा कि मैं बच्चों को अच्छे से ये पूरा बैच पढ़ा सकूं। ठीक है, हो गई प्रार्थना? जी सर, हमने हमारे भगवान से प्रार्थना कर ली। अब हम शुरू करने वाले हैं और शुरू करते ही सबसे पहले आ रही है बेटा आप सभी के सामने एक जोरदार कहानी। सर शुरुआत में कहानी सुनाओ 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 सर सुनाओ, बहुत मजा आने वाला है बेटा, बिल्कुल सुना रहा हूं मैं आपको शुरुआत में ही कहानी। लेकिन सारे बच्चे एक बात अच्छे से सुन लेना कि कहानी को कहानी में मत ले लेना, कहानी को कहानी में मत ले लेना, क्योंकि बेटा ये कहानी आपके चैप्टर नंबर वन के थ्री से फोर पेजेस कवर कर लेगी। तीन से चार पेज आपके चैप्टर नंबर वन के कवर हो जाएंगे इस कहानी के अंदर, इसलिए इस कहानी को सुनना बहुत ध्यान से जरूरी है। ये कहानी बेस बन जाएगी बेटा आपके चैप्टर नंबर वन का, इसलिए कहानी को कहानी में मत लेना। और हमेशा की तरह बेटा इस बार भी मैं यही कहूंगा कि एक समय की बात है, एक समय की बात है, वंस अपॉन अ टाइम एक राजा साहब हुआ करते थे। क्या हुआ करते थे? राजा साहब। There was a king, once upon a time there was a king. और वो राजा साहब बहुत ही खुशहाल राजा साहब थे, वो हमेशा खुश रहते थे। वो हमेशा ये चाहते थे कि मैं मेरी प्रजा, किंगडम का बहुत अच्छे से ध्यान रखूं, मैं अपने लोगों का बहुत अच्छे से ध्यान रखूं, किसी को भी कोई समस्या नहीं होनी चाहिए, हर इंसान मेरे राज्य में खुश होना चाहिए। राजा साहब ये मानते थे, इसमें विश्वास रखते थे और पूरी कोशिश करते थे कि वो हर इंसान को क्या रख सकें, खुश रख सकें। इस कहानी का हर किरदार बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं फिर बोल रहा हूं, देखो बीच में रोककर बोल रहा हूं, ध्यान से सुनना, कहानी को कहानी में मत लेना। ये कहानी काल्पनिक नहीं है, ये सच्ची घटनाओं पर आधारित है, इसलिए ध्यान से सुनिए दोस्त, है ना। तो मैंने क्या बोला साहब, राजा साहब थे और राजा साहब चाहते थे कि हर इंसान, हर व्यक्ति, each and every person in my kingdom need to be always happy. मैं ऐसा करूं कि हर इंसान हमेशा क्या रहे, बोलो, खुश रहे, कभी किसी का कोई दुख ना हो। इसलिए राजा साहब हमेशा बेटा दबा के खर्चा करते थे, दबा के इन्वेस्ट करते थे अपने किंगडम के अंदर, जहां जरूरत होती थी वहां वो चीज बनवा कर देते थे। ठीक है, हाँ साहब। एक बार क्या हुआ कि राजा साहब बेटा बहुत ही चिंता में बैठे थे, बहुत ही चिंता में, ही इज इन टेंशन। तभी उनका एक मंत्री वहां पर आया, मिनिस्टर साहब वहां पर आए और उन्होंने देखा कि राजा साहब बहुत ही टेंशन में है। उन्होंने राजा साहब से पूछा, राजा साहब, राजा साहब क्यों टेंशन में हो, क्यों टेंशन में हो? तो राजा साहब ने बोला कि मैं टेंशन में इसलिए हूं क्योंकि हमारे पास में जो धन है ना, धन, मनी, हमारे कोष में, कोष मतलब होता है बेटा ट्रेजरी, हमारी ट्रेजरी में पैसा कम होता जा रहा है। There is a heavy reduction in our budget. हमारे पास बजट कम पड़ता जा रहा है, पैसा कम पड़ता जा रहा है, खर्चे के सोर्सेज बढ़ते जा रहे हैं, खर्चे के एक्सपेंसेस के सोर्सेज बढ़ते जा रहे हैं, लेकिन रेवेन्यू के सोर्सेज कम होते जा रहे हैं। पैसा आ नहीं रहा है, जा ज्यादा रहा है, और जाने से हम रोक नहीं सकते क्योंकि हम हर इंसान का भला करना चाहते हैं, हम अच्छे राजा बनना चाहते हैं। इस बात की टेंशन थी उनको, उन्होंने अपनी फीलिंग्स मिनिस्टर साहब के साथ शेयर करी बेटा। तो मिनिस्टर साहब ने बोला कि राजा साहब मेरे पास एक उपाय है, मैं इतने साल से आपके साथ काम कर रहा हूं, इतने समय से मैं आपको देख रहा हूं बेटा, मैं आपको जानता हूं। उन्होंने बोला कि राजा साहब मैं आपको जानता हूं, आप बहुत ही अच्छे इंसान हैं, आप सभी का भला करना चाहते हैं और इतने सालों से आप सभी का भला कर भी रहे हैं, इतने सालों से आप सभी का भला कर भी रहे हैं, इतने साल बीत गए, कभी किसी के साथ आपने बुरा नहीं होने दिया। लेकिन अब वक्त आ चुका है राजा साहब कि आप चाहते हो कि आगे भी राज्य इसी तरह चलता रहे, आगे भी राज्य इसी तरह चलता रहे, तो आपको कुछ करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? आपको कुछ करना पड़ेगा। तो राजा साहब ने पूछा कि हाँ मंत्री जी बताइए मुझे क्या करना पड़ेगा, आप जो भी बोलोगे मैं करूंगा। अपने राज्य में सुख और शांति बनाए रखने के लिए, अपने राज्य को डेवलप करने के लिए जो आप बोलोगे वो मैं करूंगा। मुझे बताइए कि वो क्या जरिया है, वो क्या जरिया है जिस जरिए से हम हमारे इनकम सोर्सेस, रेवेन्यू सोर्सेस को क्या कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। तो साहब उसने बोला, ध्यान से सुनना बेटा, उसने क्या बोला, मंत्री ने बोला कि राजा साहब एक काम किया जा सकता है। बोलो क्या किया जा सकता है? एक काम किया जा सकता है। आज तक आपने इन लोगों के लिए खर्चा किया, इन लोगों का डेवलपमेंट किया, अब वक्त है बेटा, क्या बोला, अब वक्त है राजा साहब कि हम इनसे क्या करें, जो हम इन्हें बनाकर देते हैं उसके बदले हम इनसे थोड़ा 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 करके बेटा इकट्ठा करें। क्या बोला उसने, राजा साहब हम इनसे थोड़ा थोड़ा करके, in very small quantity, in very small quantity हम इनसे वापस से बेटा क्या करें, इकट्ठा करें। तो राजा साहब ने बोला कि मंत्री जी आपका कहने का क्या मतलब है, आप क्या कहना चाहते हैं? तो मंत्री ने बोला कि साहब मैं चाहता हूं कि हम एक ऐसा सिस्टम डेवलप करें, क्या करें बेटा, एक ऐसा सिस्टम डेवलप करें जिसके तहत हम इन जिन लोगों को हम डेवलप करना चाहते हैं, इन लोगों को जो डेवलपमेंट मिल रहा है उसके बदले हम इनसे एक स्मॉल अमाउंट, क्या बोला मैंने, एक स्मॉल अमाउंट कलेक्ट करें, एक स्मॉल अमाउंट कलेक्ट करें।
तो राजा साहब की दिमाग की बत्ती जली, बोले मंत्री बोल तो सही रहा है, मैं इन्हें डेवलप करता हूं और ये बहुत पैसा कमाते हैं, बड़े बड़े बिजनेसमैन मेरे राज्य के अंदर तैयार होते जा रहे हैं, लोग अपना बिजनेस डेवलप कर रहे हैं, और अगर मैं इसी तरह उन्हें और मदद करना चाहता हूं उनका बिजनेस डेवलप करने में, तो वो जो कमा रहे हैं उसका कुछ हिस्सा मुझे लेना चाहिए, इसमें क्या गलत है। तो राजा साहब ने बोला बात तो सही है आपकी। क्या बोला राजा साहब ने? बात तो सही है आपकी, लॉजिक की बात है। तो उसने बोला राजा साहब एक काम करिए, आप आप मुझे कुछ दिन का समय दीजिए, मैं आपको वो पूरा सिस्टम वो पूरा सिस्टम बनाकर लाकर देता हूं। राजा साहब ने कहा बिल्कुल लो भैया, लेकिन जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी बना देना। मंत्री साहब गए घर पर, कमरा बंद कर लिया और सोच में लग गए उस सिस्टम को डेवलप करने के लिए। उन्होंने सोचा, क्या सोचा? उन्होंने सोचा साहब कि एक काम किया जा सकता है, मैं मंत्री जी की बात कर रहा हूं, मिनिस्टर साहब की। मिनिस्टर साहब क्या कर रहे हैं बेटा? रिसर्च कर रहे हैं, एक सिस्टम को डेवलप करने की कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने सोचा कि हम एक काम करते हैं, हम एक काम करते हैं कि देखो उनको ये पता है कि हमारे राज्य में कुछ लोग गरीब हैं। उनको क्या पता है हमारे राज्य में कुछ लोग गरीब हैं, कुछ लोग अमीर हैं, कुछ लोग बहुत अमीर हैं और कुछ लोग बहुत बहुत अमीर हैं। हमें एक काम करना चाहिए, जो गरीब लोग हैं ना बेटा, गरीब लोग, उन्हें हमें छोड़ देना चाहिए। उनके लिए बेटा उन्होंने एक लाइन डेवलप करी और बोला साहब इसके नीचे, इस लाइन के नीचे जो भी लोग आएंगे हम उनसे एक रुपया भी कलेक्ट नहीं करेंगे। अरे वाह सर, ये लाइन का क्या मतलब था? इस लाइन का मतलब था बेटा इनकम। इस लाइन का क्या मतलब था बोलो? इनकम। उन्होंने एक सिस्टम डेवलप करा कि जो भी इंसान इनकम कमाता है और वो इनकम एक लेवल से नीचे होती है, एक अमाउंट से नीचे होती है वो इनकम, हम उस इंसान से एक रुपया भी क्या नहीं करेंगे बोलो, कलेक्ट नहीं करेंगे। मैं बिल्कुल सिंपल भाषा में आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं जो उस वक्त मिनिस्टर साहब ने सोचा था, जो कहानी मैं आपको बता रहा हूं। मिनिस्टर साहब ने कहा वो इनकम एक काम करते हैं, हम रख लेते हैं टू लाख फिफ्टी थाउजेंड रुपीज। कितनी बोलो? Two lakh fifty thousand rupees. I hope बेटा आपको विजिबल है। Two lakh fifty thousand rupees हम वो लिमिट रख लेते हैं। उस लिमिट से नीचे अगर कोई भी अर्निंग करेगा तो उसे एक रुपया भी नहीं देना पड़ेगा। मंत्री जी ने आइडिया लगाया। फिर मंत्री जी ने आगे और सोचा कि साहब अगर कोई इंसान इससे ऊपर अर्न करता है, इससे ऊपर अर्न करता है, लेकिन उसकी अर्निंग वापस से बेटा एक लिमिट तक है, उसकी अर्निंग फिर से एक लिमिट तक है। फिर उन्होंने एक लिमिट रखी, उन्होंने कहा साहब इस बार हम इनकम की लिमिट रखते हैं, कितनी बोलो? इस बार हम इनकम की लिमिट रखते हैं फाइव लाख रुपीस।
यानी जो भी हमारे राज्य में टू लाख फिफ्टी से नीचे कमाएगा उसे कुछ नहीं देना। जो भी इंसान हमारे राज्य में टू लाख फिफ्टी थाउजेंड से ऊपर कमाएगा लेकिन फाइव लाख तक कमाएगा, कहां तक कमाएगा बोलो? पांच लाख तक कमाएगा, उसे बेटा टैक्स देना पड़ेगा फाइव परसेंट से। क्या देना पड़ेगा? टैक्स देना पड़ेगा। एक नया शब्द बेटा वहां पर उन्होंने क्या कर लिया, डेवलप कर लिया मंत्री जी ने। उन्होंने एक शब्द डेवलप कर लिया कि जो भी अब कमाएगा उसे टैक्स नाम की एक स्मॉल अमाउंट किसको देनी पड़ेगी? राजा साहब को देनी पड़ेगी, ताकि राजा साहब उसी अमाउंट का वापस से उन्हीं लोगों के लिए इस्तेमाल कर सके, उन्हीं लोगों को डेवलप करने के लिए इस्तेमाल कर सकें। बोलो समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा है? हाँ सर बिल्कुल आ रहा है। उसके बाद में उन्होंने सोचा कि साहब पांच लाख के ऊपर भी हमें एक लिमिट रखनी चाहिए, तो उन्होंने बेटा एक और लिमिट यहां पर डिसाइड करी, इनकम की लिमिट। और यहां पर उन्होंने इनकम की लिमिट लगाई, बोलो कितनी? टेन लाख रुपीज। उन्होंने बोला मंत्री जी ने कि साहब एक काम करते हैं, एक लिमिट और रखते हैं टेन लाख रुपीस की, और वहां पर हम कहते हैं कि जो भी इंसान फाइव लाख से ऊपर कमाएगा टेन लाख तक, उससे हम कितना कलेक्ट करेंगे बोलो? उससे हम कलेक्ट करेंगे साहब सीधा ट्वेंटी परसेंट। और उसके बाद राजा साहब ने कहा कि अब अब बड़े नहीं, अब बड़े से बड़े आदमी की बारी आ रही है, अब ज्यादा नहीं ज्यादा से ज्यादा कमाने वाले की बात आ रही है, इसलिए अब जो भी इंसान अबव टेन लाख अर्न करेगा बेटा, कितना? अबव टेन लाख रुपीस, फिर वो चाहे कितना भी हो, वन करोड़, टू करोड़, थ्री करोड़, चाहे कितना भी हो, हम उस पर जो रेट लगा देंगे टैक्स का वो लगा देंगे थर्टी परसेंट। बोलो कितना लगा देंगे? थर्टी परसेंट रेट लगा देंगे। ये एक स्ट्रक्चर, एक ढांचा तैयार किया किसने बोलो? मंत्री जी ने। और मंत्री जी ने जाकर इसे बता दिया राजा साहब को। राजा साहब बेटा ये देखकर बहुत खुश हुए। उन्होंने कहा वाह मंत्री जी वाह, ये तो बिल्कुल सही बात है सोची आपने, इससे जो छोटा आदमी है उसको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। मैं भी यही चाहता था कि हम लोग मांगेंगे लेकिन हर इंसान की हैसियत के हिसाब से उससे मांगेंगे, और आप वही सिस्टम बना के लाए, मैं बहुत खुश हूं। मैंने भी कुछ ऐसा ही सोचा था। जिस वक्त आप रिसर्च कर रहे थे अपने घर पर, उस वक्त राजा साहब ने कहा मैं भी अपने घर पर चिंतन कर रहा था, और मेरा चिंतन भी कुछ ऐसा ही था कि हम सबको परेशान नहीं करेंगे साहब, गरीब आदमी से क्यों मांगेंगे, गरीब आदमी कहेगा राजा साहब हम पहले ही गरीब है और आप हमसे और ज्यादा मांग रहे हो, इसलिए जो मॉडल होना चाहिए वो इनकम बेस्ड होना चाहिए। क्या बोला बेटा मैंने? इनकम बेस्ड मॉडल होना चाहिए, और आप वही मॉडल बना के लाए, मैं आपसे बहुत खुश हूं, आपको मैं सम्मानित करूंगा। वो मंत्री जी से बहुत खुश हुए। अब बेटा मंत्री जी ने उन्हें एग्जाम्पल देकर समझाया, मंत्री जी ने उन्हें एग्जाम्पल देकर समझाया। मंत्री जी ने कहा देखो राजा साहब, अगर किसी की इनकम टू लाख ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज है, कितनी है बोलो, टू लाख ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज है, क्या उसे टैक्स देना है? उसने राजा साहब से पूछा। क्या राजा साहब बताइए, जो मैंने आपको समझाया, बताइए क्या उसे टैक्स देना है? राजा साहब ने कहा नहीं मंत्री जी, उसे टैक्स नहीं देना है, क्योंकि आपने बोला था टू लाख फिफ्टी थाउजेंड तक ही माफी है और ये टू लाख फिफ्टी थाउजेंड के अंदर है। तो राजा साहब ने कहा मंत्री जी इस पर टैक्स नहीं देना। क्यों? Because it is less than the limit of two lakh fifty thousand rupees. देखो बेटा, है ना, समझ में आ रहा है ना आप लोगों को? यहां पर जो लिमिट है वो कितने की है, टू लाख फिफ्टी थाउजेंड की लिमिट है, दिखाई दे रहा है? हाँ, और ये टू लाख ट्वेंटी थाउजेंड है बेटा, टू लाख ट्वेंटी थाउजेंड, और two lakh twenty thousand is less than two lakh fifty thousand. Therefore कोई भी ऐसा इंसान जो फॉर द ईयर पूरे साल में दो लाख बीस हजार की ही इनकम जनरेट कर पाता है, उसको एक रुपए का भी टैक्स देने की जरूरत नहीं है। मंत्री जी ने एक और एग्जाम्पल लिया। मंत्री जी ने राजा साहब को बोला, राजा साहब राजा साहब एक सवाल का और जवाब दो। राजा साहब ने कहा पूछो। अगर कोई इंसान ऐसा है जो थ्री लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, कितना, three lakh twenty five thousand earn कर रहा है, कितना अर्न कर रहा है साहब, three lakh twenty five thousand earn कर रहा है, उसको कितना टैक्स देना पड़ेगा? आप सभी के कैलकुलेटर तैयार हो जाने चाहिए, मेरा कैलकुलेटर मेरे पास है। और हाँ, सब बच्चे बोलेंगे सर आज तो फर्स्ट क्लास थी, कैलकुलेटर लेकर ही नहीं आए, है ना। तो कुछ जने साहब हमारे यहाँ पर भी कैलकुलेटर लेकर नहीं आए, लेकिन ध्यान रखना आपके पास अगली क्लास से कैलकुलेटर हंड्रेड परसेंट होना चाहिए। और जितने भी बच्चे ऑनलाइन मोड में देख रहे हैं बेटा, फटाफट से पॉज कर लो और जहां पर भी कैलकुलेटर रखा है ढूंढ के ले आओ फटाफट से, ठीक है। हाँ सर, तो मैंने कहा साहब three lakh twenty five thousand rupees, यहाँ थोड़ी सी कैलकुलेटर की जरूरत पड़ेगी बेटा। क्यों? क्योंकि देखो थ्री लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड में मैंने क्या बोला था, राजा साहब सोच रहे हैं ऐसा, उन्होंने सोचा कि साहब मंत्री ने बोला था टू लाख फिफ्टी थाउजेंड तक तो देना ही नहीं है, two lakh twenty five two lakh fifty thousand तक तो देना ही नहीं है, मतलब उसके नीचे तो कुछ देना ही नहीं था। देना है तो टू लाख फिफ्टी थाउजेंड के, सॉरी हाँ टू लाख फिफ्टी थाउजेंड के ऊपर देना है। और टू लाख फिफ्टी थाउजेंड के ऊपर बेटा इसने कितना अर्न करा बताओ, टू लाख फिफ्टी थाउजेंड के ऊपर इसने कितना अर्न करा? तो हमने कहा साहब three lakh twenty five thousand minus two lakh fifty thousand, क्योंकि टू लाख फिफ्टी थाउजेंड तक बेटा एक रुपया भी नहीं देना था, तो इसने टू लाख फिफ्टी थाउजेंड के ऊपर कितना अर्न करा वो मैटर करता है अपने लिए। समझ में आया ना? हाँ सर वो मैटर करता है। वो होता है बेटा सिर्फ और सिर्फ कितना बोलो, सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज। बोलो कितना होता है, सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज। और सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज के ऊपर मेरे दोस्त टैक्स का रेट कितना बताया था इस लिमिट के अंदर, किस लिमिट के अंदर, टू फिफ्टी से फाइव लाख, ये तो थ्री ट्वेंटी फाइव ही है। कितना बताया था बेटा, फाइव परसेंट बताया था।
तो फाइव परसेंट कितना होता है सर? थ्री सेवन फाइव जीरो। कितना होता है? थ्री सेवन फाइव जीरो। तो इतने रुपए बेटा थ्री सेवन फाइव जीरो रुपए ऐसे इंसान को जो three lakh twenty five thousand earn करता है, पूरे साल के अंदर उसकी income three lakh twenty five thousand होती है, उसको थ्री सेवन फाइव जीरो किसको ले जाकर दे देने बताओ? उसको इतना पैसा सीधा सीधा राजा साहब को ले जाकर दे देना है। अभी इससे आसान क्या बताऊं, बिल्कुल आसान बात है ना। हाँ, और राजा साहब को भी बड़ा मजा आया। उन्होंने कहा देखो मैंने सही जवाब दिया ना। तो मंत्री जी ने कहा आपने बिल्कुल सही जवाब दिया, लेकिन एक सवाल मैं आपसे और पूछूंगा। तो कहा पूछो और पूछो, हम तो बताएंगे, हमको क्या दिक्कत है, हमको तो कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। राजा साहब ने कहा हमको तो कॉन्सेप्ट समझ में आ गया मंत्री जी, और आपका कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा है, बस आप तो सवाल पूछो। तो बेटा उसने पूछा कि अगर कोई इंसान eight lakh ten thousand rupees, कितना बोलो, eight lakh ten thousand rupees earn करता है, कितना बोला बेटा मैंने, eight lakh ten thousand rupees अगर कोई अर्न करता है उसको कितना टैक्स देना होगा ये बताइए राजा साहब। तो राजा साहब ने कहा ठीक है अभी जवाब देते हैं, थोड़ा सा टाइम दे दीजिए हमें सोचने का। राजा साहब ने फिर से दिमाग चलाया, बोला टू लाख फिफ्टी थाउजेंड तक तो कुछ भी नहीं देना है, टू लाख फिफ्टी थाउजेंड के ऊपर देना है। कहां तक? फाइव लाख रुपीस तक। और किस रेट से देना है बच्चा, किस रेट से देना है? राजा साहब ने सोचा फाइव लाख रुपीस से देना है, यानी कि टू लाख फिफ्टी थाउजेंड के ऊपर फाइव लाख तक कितना अमाउंट होता है, कोई दोस्त बताएगा मुझे? हाँ सर हम बताएंगे आपको। ये तो टू लाख फिफ्टी थाउजेंड होता है, सारे बच्चे जानते हैं। टू लाख फिफ्टी थाउजेंड से फाइव लाख तक कितना अमाउंट होता है सर? टू लाख फिफ्टी थाउजेंड होता है। यानी कि साहब इस टू लाख फिफ्टी थाउजेंड के ऊपर तो फाइव परसेंट ही लगेगा, क्योंकि इस रेंज के इस रेंज का रेट क्या है, टू लाख फिफ्टी थाउजेंड से फाइव लाख रुपीस का रेट क्या है, फाइव परसेंट। तो यहां पर तो बेटा टू लाख फिफ्टी थाउजेंड पे फाइव परसेंट लगेगा। तो राजा साहब ने कहा ठीक है ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड, बारह पांच सौ, ठीक है। फिर राजा साहब ने कहा अच्छा अब इसने फाइव लाख के ऊपर कितना कमाया ये देखने की बारी है। तो उन्होंने कहा देखो eight lakh ten thousand minus five lakh rupees, तो ये बन गया बेटा थ्री लाख टेन थाउजेंड। बोलो कितना बन गया, थ्री लाख टेन थाउजेंड, जो उन्होंने किसके ऊपर कमाया बेटा, फाइव लाख के ऊपर। आई होप बेटा आपको समझ में आ रहा है। हाँ सर। तो ये बेटा कितना अमाउंट बन जाता है, ये बन जाता है आपका ट्वेंटी परसेंट। क्यों? क्योंकि बेटा इस इस रेंज के अंदर, कौन सी रेंज के अंदर, फाइव लाख रुपीस से लेकर टेन लाख रुपीस की रेंज के अंदर जो रेट applicable होगा वो ट्वेंटी परसेंट का applicable होगा। किसका applicable होगा? ट्वेंटी परसेंट का applicable होगा। देखो ये रहा, हाँ सर, टू लाख फिफ्टी थाउजेंड से लेकर फाइव लाख तक जो रेट applicable होगा वो फाइव परसेंट का होगा। ऐसा मंत्री जी का सिस्टम था, मॉडल था। और फाइव लाख से ऊपर टेन लाख तक जो रेट applicable होगा वो कितना होगा, ट्वेंटी परसेंट होगा। और मेरे सारे अच्छे बच्चे मुझे बताएंगे कि जो यहाँ पर सिस्टम लग रहा है उसमें उसने बेटा सिर्फ एट लाख टेन थाउजेंड ही अर्न किया है, इसलिए मैं टेन लाख तक जाऊंगा ही नहीं। मैं टू लाख से टू लाख फिफ्टी थाउजेंड से फाइव लाख तक कैलकुलेट करूंगा और फाइव लाख से ऊपर जहां तक उसकी अर्निंग है एट लाख टेन थाउजेंड वहां तक ही कैलकुलेट करूंगा, यानी कि थ्री लाख टेन थाउजेंड पर मैं क्या रेट लगाऊंगा, ट्वेंटी परसेंट। और आपका जवाब निकल कर आएगा बेटा कितना, सिक्सटी टू थाउजेंड। सारे बच्चे कैलकुलेटर पे बताओ मुझे कितना आया, सिक्सटी टू थाउजेंड है ना, आपका भी आया? हाँ सर। तो sixty two thousand will become your tax in that range. अब मैं आपसे पूछता हूं साहब टोटल टैक्स बता दो। बिल्कुल सही जवाब, टोटल टैक्स आपका हो जाएगा sixty two thousand rupees plus twelve five hundred rupees and it will become seventy four five hundred rupees. देखो बेटा क्या करेंगे, इन दो को, ये टैक्स था मेरा, ये टैक्स भी देना था ना मुझे, और ऊपर की रेंज में मेरे को ये टैक्स देना था, तो टोटल मुझे कितना टैक्स देना था बेटा, फर्स्ट और सेकंड को अगर मैं ऐड कर दूं, फर्स्ट प्लस सेकंड, तो वो बन जाता है बेटा सेवेंटी फोर फाइव हंड्रेड। ये टैक्स मुझे देना पड़ेगा। इतना कैलकुलेट करके राजा साहब ने बताया, राजा साहब ने कहा बस कर यार, क्यों मेरे को ठका रहा है। तो मंत्री जी ने बोला साहब एक जवाब और दे दो, एक जवाब और, बस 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 बस, आखिरी क्वेश्चन, आखिरी क्वेश्चन, आखिरी क्वेश्चन। तो राजा साहब ने कहा ठीक है चल पूछ, तूने मुझे खुश कराना ये सिस्टम बताकर, इससे हम अच्छा खासा पैसा कमाएंगे, बहुत अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट होगा इस टैक्स के नाम पर। उस वक्त बेटा हिंदी में बोला गया कर, क्या बोला गया, कर के नाम पर हम बहुत अच्छा पैसा कमाएं। ये इंग्लिश में बोलते हैं टैक्स, हिंदी में बोलते हैं कर। मैं बेटा एक बात आपको बता दूं कि जितनी भी टर्म्स, जितने भी शब्दों का प्रयोग मैं इस कहानी के दौरान कर रहा हूं, उन सब का मतलब मैं बहुत डिटेल में आप लोगों को समझाने वाला हूं, इसलिए टेंशन मत लेना। अगर कोई वर्ड समझ नहीं आ रहा है तो प्लीज मुझ पर विश्वास रखो, आप उसे एक बेटा कॉपी के कोने में लिख लो या अपनी एक डायरी बना लो, प्रॉब्लम डायरी, उसमें लिख लो। मैं आपसे वादा करता हूं लेक्चर खत्म होने तक, चैप्टर वन खत्म होने तक, सिर्फ चैप्टर वन पर विश्वास कर लो, बस एक चैप्टर की बात कर रहा हूं मैं, आपको सारी टर्म्स में समझा चुका हूंगा, फिर आपको आगे से कहीं प्रॉब्लम नहीं आएगी। सिर्फ एक चैप्टर का टाइम आपको मुझे देना पड़ेगा।
ठीक है, हाँ सर। तो मैंने क्या बोला, टैक्स वर्ड का इस्तेमाल करा। इससे पहले बेटा मैंने बेयर एक्ट भी बोला था एक जगह पर कि मैं आपको बेयर एक्ट से रिलेट करवाऊंगा। सर बेयर एक्ट क्या होता है, जो नए बच्चे बेटा पहली बार टैक्स पढ़ रहे हैं उनको नहीं पता होगा बेयर एक्ट क्या होता है। बेटा मैं बताऊंगा बेयर एक्ट किसको बोलते हैं, रूल्स किसको बोलते हैं, सब डिस्कस करेंगे साहब, बहुत डिटेल में डिस्कस करेंगे, बस शांति से मेरी कहानी सुनते जाओ। तो साहब जैसे मैंने टैक्स वर्ड का इस्तेमाल करा कि सिस्टम को नाम दिया गया टैक्स, और उस सिस्टम के अंदर उन्होंने बोला कि साहब एक सवाल मैं आपसे और पूछूंगा। तो राजा साहब ने कहा पूछ ले भाई, अगर कोई इंसान ट्वेल्व लाख फिफ्टी थाउजेंड कमाता है, अरे राजा साहब ने कहा यार तो फिर से कैलकुलेशन करवा रहा है, चल दे दे कैलकुलेशन दे दे, मैं कैलकुलेशन वापस से करके बता दूंगा। और इस बार सवाल क्या था, इस बार सवाल था ट्वेल्व लाख फिफ्टी थाउजेंड रुपीज। कितना बेटा, ट्वेल्व लाख फिफ्टी थाउजेंड रुपीज, ठीक है, हाँ सर। तो बारह लाख पचास हजार की बात बेटा इस बार हो रही है। तो राजा साहब ने कहा ठीक है, बड़ा आसान है, देखो साहब इधर तो हमको पता है हो गया, याद ही हो गया, बारह हजार पाँच सौ आता है, इधर तो कितना आता है बारह हजार पाँच सौ आता है, हमको याद ही हो गया। इसके बाद इस रेंज में, इसके बाद बेटा इस रेंज के अंदर, ये रेंज कितने की है, फाइव लाख रुपीस की, पांच लाख से दस लाख, तो रेंज कितने की हो गई, फाइव लाख रुपीस की। और यहाँ पर रेट कितना है बेटा, ट्वेंटी परसेंट का। आप सब जानते हैं वन लाख आने वाला है। इतनी मैथमेटिक्स तो बेटा आप सभी की अच्छी है ना, और नहीं भी है तो कैलसी पे कर लो, चलो मेरे साथ साथ। फाइव लाख का ट्वेंटी परसेंट कितना होता है, वन लाख, फाइव टू जा टेन, हाँ सर। और उसके ऊपर बेटा दस लाख के ऊपर उसने कितना कमाया बताओ, एक्स्ट्रा कितना कमाया, सिर्फ टू लाख फिफ्टी थाउजेंड रुपीज। तो यहां पर मैं कहूंगा टू लाख फिफ्टी थाउजेंड पे रेट कौन सा लगने वाला है, ओहो इस बार रेट लगेगा थर्टी परसेंट का। मेरे सारे अच्छे बच्चे बताएंगे इस बार रेट कौन सा लगेगा दोस्तों, इस बार रेट applicable होगा थर्टी परसेंट। थर्टी परसेंट का रेट इस बार बेटा आपके पास applicable होकर चलेगा। बोलो हाँ कि ना, हाँ सर। तो थर्टी परसेंट से मैं इसको क्या करा दूंगा बोलो, मल्टीप्लाई करा दूंगा, तो कितना निकल कर आएगा, two lakh fifty thousand multiply by thirty percent, this will become बेटा seventy five thousand, this will become seventy five thousand. और हमेशा की तरह और हर बार की तरह बेटा पहले रेंज में जो टैक्स बना था वो, सेकंड रेंज में जो टैक्स बना वो, और थर्ड रेंज में जो टैक्स बना वो, हम उसे ऐड करके टोटल बता देंगे कि टोटल टैक्स कितना बना। तो one lakh seventy five thousand plus twelve five hundred will become one eighty seven five hundred. बोलो हाँ कि ना, वन एट्टी सेवन फाइव हंड्रेड। किसी भी बच्चे को कोई प्रॉब्लम है क्या? नहीं है साहब, और होनी भी नहीं चाहिए। अभी आप लोगों को दिमाग नहीं लगाना है, सिर्फ समझना है, सिर्फ समझते चलो, मैं हर चीज समझाऊंगा। सिर्फ मेरी कहानी चल रही है साहब, मैंने तो बोला ही नहीं अभी तक आप लोगों को दिमाग लगाने के लिए, बोला क्या नहीं बोला ना, मैं तो बोल रहा हूँ कहानी चल रही है, कहानी को समझते चलो बस, ठीक है ना। हाँ साहब, ये कुछ ऐसा कुछ छोटा सा एक मॉडल बना के दिया, हालांकि इसे डेवलप और होना था, इसमें और बहुत सारी चीजें बेटा आएंगी, बट ये बिल्कुल बेयर बेसिक सिस्टम था, बेयर बेसिक सिस्टम, बिल्कुल छोटा सा सिस्टम। अब बेयर बेसिक का मतलब होता है एक तरीके का बेटा प्रोटोटाइप। प्रोटोटाइप मतलब अपन नहीं बोलता बेटा वर्जन, आप सॉफ्टवेयर चलाते हो, कोई नया ऐप डाउनलोड करते हो तो आता है बेटा। ये एक तरीके का बेटा मॉडल था, मतलब शुरुआती इस तरह से काम होने वाला था, बस ये देखा हमने। ये एक तरीके से आप कह सकते हो रफ वर्किंग थी, ठीक है। मंत्री जी ने क्या करी थी, रफ वर्किंग, और वो रफ वर्किंग, वो मॉडल, वो सिस्टम मैंने आपको समझाया। इसमें बहुत सारी चीजें और आएंगी, ठीक है। हाँ साहब, वो मुझे नहीं समझानी। राजा साहब ने कहा कि साहब वो तू बना ले। मंत्री को क्या बोला, वो तू बना, तू ज्यादा होशियार है उस काम में, मुझे तो तूने मॉडल समझा दिया कि ऐसे अपने पास पैसा आने वाला है और मैं खुश हूं इस चीज से, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, तू सिस्टम बना और लागू कर दे। सिस्टम बना साहब और सिस्टम लागू भी हो गया, और लोगों को भी कोई प्रॉब्लम नहीं थी, क्योंकि लोग ये जानते थे कि हमारा राजा अच्छा आदमी है, उसने इतने साल हमारी मदद करी है, इतने साल उसने हम हमारे हमको कभी कष्ट नहीं होने दिया, दुख नहीं होने दिया, हमेशा उसने हमारे प्रति समर्पित रहते हुए काम किया। He is always, मतलब समर्पित, अभी तुम बोल लो ना, डेडिकेटेड टुवर्ड्स अस, वो हमारे प्रति हमेशा क्या था, डेडिकेटेड था। तो राजा प्रजा को भी कोई दिक्कत नहीं थी। प्रजा ने भी बेटा क्या किया बोलो, बराबर टैक्स डिपॉजिट करवाया, जितना उन्होंने बोला इस सिस्टम के हिसाब से बना, सबने अपनी अपनी अर्निंग का लाकर राजा साहब को दिया, कोई दिक्कत की बात वहां पर नहीं थी। और इस तरह से राज्य चलने धीरे धीरे लगा। बेटा कुछ साल बाद, क्या बोला मैंने, कुछ साल बाद फिर से राजा साहब टेंशन में आ गए। क्या बोला मैंने, फिर से राजा साहब किसमें आ गए बोलो, हाँ जा बिल्कुल, फिर से राजा साहब किसमें आ गए, <laughs> टेंशन में आ गए। और राजा साहब ने टेंशन में आकर फिर से कुर्सी पकड़ ली और माथा नीचे कर कर बेटा ऐसे बैठ गए सोच विचार में कि साहब क्या किया जाए, क्या किया जाए। मंत्री जी की एंट्री हुई, उन्हीं मंत्री जी की दोबारा एंट्री हुई, और मंत्री जी ने बोला राजा साहब क्या हुआ, अब कौन सी टेंशन हो गई आपको, ये भी बता दीजिए। तो राजा साहब ने कहा कि यार मंत्री, तूने जो पिछली बार मॉडल बताया था बहुत बढ़िया मॉडल था, रेवेन्यू आ भी रहा है, लेकिन अब धीरे धीरे पता है क्या हो रहा है, हमारी पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है, हमारे किंगडम की, हमारे किंगडम की, हमारे राज्य की पॉपुलेशन बढ़ रही है, और बेटा बढ़ती पॉपुलेशन के साथ हम उनकी डिमांड भी बढ़ती जा रही है, बढ़ती पॉपुलेशन के साथ बेटा डिमांड भी बढ़ती जा रही है, और अब हमें इतने से काम नहीं चलेगा, हमें और रेवेन्यू की जरूरत पड़ेगी, हमें और रेवेन्यू की जरूरत पड़ेगी, इतने से काम नहीं चलने वाला साहब।
मंत्री जी आपका मॉडल अच्छा था, लेकिन अब उस पैसे से देश नहीं चल रहा। आप कहते हो कि जो इंसान कमाएगा वो देगा। आपने क्या कहा? आपने यही तो कहा ना साहब, आपने कहा कि जो इंसान कमाएगा वो देगा। लेकिन राजा साहब ने समझाया, देखो मंत्री जी, बच्चा पैदा होता है, पैदा होने से लेकर कमाने तक का जो गैप है बेटा, यहां अगर कोई बेबी बॉर्न हो रहा है और यहां बेटा अगर मैं अंदाजा लगाऊं 23 से 24 इयर्स की एज में आकर वो अपनी अर्निंग चालू करता है, और फिर आपने कहा साहब अर्निंग में भी जब 2,50,000 के ऊपर निकलेगी, कितने के ऊपर, 2,50,000 के ऊपर निकलेगी, तब उसे टैक्स देना है। और फिर उसमें बाद में आपने बहुत सारे चेंजेस भी कर दिए कानून के अंदर। क्या होगा साहब, इस पीरियड के दौरान वो हमें कुछ दे रहा है क्या? कुछ नहीं दे रहा। यानी एक बच्चा हमारे जो किंगडम के अंदर नया ऐड होता है, एक नया बेबी हमारे किंगडम के अंदर जो ऐड होता है, चाहे वो बेबी बॉय हो चाहे वो बेबी गर्ल हो, वो जब तक 20 से 24 की एज के बीच में नहीं आ जाता तब तक बेटा उसकी अर्निंग चालू नहीं होती, यानी वो हमें टैक्स देना चालू नहीं करता। लेकिन इस पीरियड के दौरान वो हमारे सभी रिसोर्सेज यूज कर रहा होता है। इस दौरान बेटा, इस 23 से 24 साल के दौरान, 23 से 24 इयर्स के इन बिटवीन वो हमारे सभी रिसोर्सेज का इस्तेमाल कर रहा होता है। हमारी सड़कें जो हमने बनवाई है, हमारे स्कूल्स जो हमने बनवाए हैं, जो बिल्डिंग्स हमने बनवाई है, जो खाना पीना हम प्रोवाइड करवाते हैं, जो नल पानी बिजली हम प्रोवाइड करवाते हैं, वो हर एक चीज़ का इस्तेमाल कर रहा है, सभी रिसोर्सेज का इस्तेमाल कर रहा है, लेकिन दे कुछ नहीं रहा, दे कुछ नहीं रहा। अभी क्या करें, पॉपुलेशन बढ़ रही है, रिक्वायरमेंट्स बढ़ रही हैं, लेकिन हमारे पास रेवेन्यू का फिर से शॉर्टेज आ गया है। राजा साहब ने अपनी समस्या समझाई। किसको समझाई? बोलो मेरे सारे बच्चों, मंत्री जी को समझाई। और मंत्री जी ने इस बार फिर से ठान ली। मंत्री जी ने कहा प्रॉब्लम आई है तो उसका सॉल्यूशन भी हम लेकर आएंगे। मंत्री जी होशियार थे साहब, दृढ़ विश्वास रखने वाले थे, वो अपने अंदर विश्वास रखते थे कि समस्या का समाधान निकाल लिया जाएगा। उन्होंने कहा कि राजा साहब आपने अपनी समस्या मुझे बताई है, पिछली बार की तरह कुछ समय इस बार भी दे दीजिए, पिछली बार की की तरह कुछ समय इस बार भी दे दीजिए, आपकी समस्या का समाधान लेकर मैं अवश्य आऊंगा। I will definitely gonna come with the solution of your problem. और वो वहां से निकल गए। फिर से बेटा वो कमरे में गए, कमरा बंद करा और रिसर्च करनी उन्होंने चालू कर दी।
उन्होंने कहा साहब रिसर्च तो करेंगे और इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन तो ढूंढ के रहेंगे। उन्होंने सोचना चालू करा, उन्होंने कहा ठीक है साहब, अगर ऐसी बात है, अगर बेयर बेसिक प्रॉब्लम यही है कि बेबी बॉर्न होने से लेकर 23 से 24 या 25 इयर्स की एज तक रिसोर्सेज तो यूज करता है लेकिन पेमेंट नहीं करता टैक्स का। अभी मैं बार बार एक वर्ड बोल रहा हूं जो मंत्री जी ने वहां पर इंट्रोड्यूस किया था राजा साहब के सामने, कर। क्या बोला मैंने? कर, यानी कि इंग्लिश में बोलते हैं बेटा टैक्स। अभी तक मैंने इसका मतलब नहीं समझाया, अभी बस ये समझ लो कि small amount to be paid by the public to the राजा साहब, जो भी पब्लिक राजा साहब को दे रही है एक स्मॉल अमाउंट। अब वो स्मॉल अमाउंट बेटा लार्ज अमाउंट भी हो सकता है अगर हम इसकी बात करें, किसकी बात करें, जो हमने मॉडल समझा था, तो जितनी ज्यादा इनकम उतना ज्यादा अमाउंट, बिल्कुल सही बात है। और वही चीज जब उन्होंने वापस विचार करना चालू करा मंत्री जी ने कि साहब इस बार एक ऐसा टैक्स लेकर आना है, इस बार एक ऐसा टैक्स लेकर आना है जो इस इंसान के द्वारा भी दिया जाए जो इस एज के अंदर क्या करता है, फॉल करता है, fall in this age group, fall in this age group, जो इस एज ग्रुप के अंदर भी फॉल करता है। और ये बेटा सिर्फ ध्यान रखिएगा, ये, ये सिर्फ एक अप्रोक्सीमेशन था। क्या था? सिर्फ एक अप्रोक्सीमेशन कि भाई 23 से 24 साल लगते हैं, कुछ एक्सेप्शन भी हो सकते हैं बेटा, कुछ मल्टी टैलेंटेड बच्चे हों जो कम उम्र में अपने टैलेंट से अर्निंग चालू कर लें तो कोई दिक्कत नहीं है, बट मैं एक्सेप्शंस की बात नहीं कर रहा, मैं अपवाद की बात नहीं कर रहा। I am not talking about the exceptions, है ना। कुछ एक्सेप्शन हो सकते हैं ना, कुछ बच्चे होशियार है साहब, उसने 5-6 साल की उम्र में एक्टिंग कर कर या कुछ भी कर कर कमाना चालू कर दिया, है ना, कोई दूसरे काम करके कमाना चालू कर दिया, उसके अंदर टैलेंट था, आर्ट था, उसने सर्विसेज देना चालू कर दिया और अपनी इनकम क्रिएट करना चालू कर दिया। उन बच्चों की बात मैं नहीं कर रहा, ठीक है, मैं उन बच्चों की बात कर रहा हूं जो मैक्सिमम तौर पर 23 से 24 या 25 की एज के बाद अर्निंग चालू करते हैं। I am talking about those, ठीक है। तो एक्सेप्शन की बात हम नहीं करेंगे। और यही एक्सेप्शन उन्होंने भी अपने दिमाग में रखा कि ठीक है साहब एक्सेप्शन में आ जाएगा तब तो हमको वैसे भी इनकम मिल ही जाएगी, टैक्स मिल ही जाएगा, फिर तो दिक्कत नहीं है। लेकिन बाकी लोगों को कैसे कवर करें जिनकी मात्रा ज्यादा है, those are more in quantity, उन लोगों को, उस पब्लिक को कैसे कवर किया जाए, ठीक है। हाँ सर, तो राजा साहब के दिमाग में ये चीज आई कि उनको कैसे पकड़ें।
सॉरी मंत्री जी के, आई एम टॉकिंग अबाउट मंत्री जी। मंत्री जी रिसर्च कर रहे हैं ना बेटा, हाँ। तो मंत्री जी के दिमाग में ये चीज आई। मंत्री जी ने सोचा कि राजा साहब की बोली हुई एक बात बहुत बड़ी थी और वो थी, वो हमारे रिसोर्सेस का इस्तेमाल कर रहे हैं। वहीं जाकर मंत्री जी की दिमाग की गाड़ी अटक गई। उन्होंने सिर्फ राजा साहब के उस डायलॉग में से, उस डायलॉग में से एक वर्ड को पकड़ लिया, रिसोर्सेज। किस वर्ड को पकड़ लिया बेटा? उन्होंने इस वर्ड को पकड़ लिया। उन्होंने कहा कि हमारे रिसोर्सेज का इस्तेमाल कर रहे हैं, यानी कि बेटा वो बच्चा खाना भी खा रहा है, पानी भी पी रहा है, वो बच्चा हर एक चीज यूज कर रहा है। क्या कर रहा है? हर एक चीज यूज कर रहा है, हर एक चीज यूज कर रहा है, बट वो टैक्स नहीं दे रहा। टैक्स तो वो किस पर दे रहा है? जब वो इनकम अर्न कर रहा है तो वो हमें टैक्स दे रहा है, लेकिन उससे पहले वो बहुत सारी चीजें यूज कर रहा है। यूज, सर आप बार बार रिपीट क्यों कर रहे हो, आपको याद नहीं है क्या? बेटा मुझे तो याद है, लेकिन मैं चाहता हूं कि मैं बार बार रिपीट करूं तो आपको याद हो जाए, आपके दिमाग में ये शब्द बैठ जाए, क्योंकि यहीं से बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट निकलने वाला है। तो मंत्री जी की घड़ी जाकर कहां अटक गई? मंत्री जी की घड़ी जाकर अटक गई इस वर्ड के ऊपर कि भाई साहब वो बच्चा यूज कर रहा है। बोलो क्या कर रहा है? यूज कर रहा है, रिसोर्सेज को यूज कर रहा है। और बेटा आप सभी मुझे बताएंगे कि मंत्री जी ने क्या सोचा होगा। मंत्री जी ने सोचा कि किसी भी चीज को यूज करने के लिए, क्या बोला, किसी भी चीज को यूज करने के लिए उसे पहले परचेज करना पड़ता है। वाव, P U R C H A S E, एक नया शब्द मैंने आप आप लोगों के सामने लाकर रखा। पहला शब्द मैंने बताया रिसोर्सेज, दूसरा बताया यूज, और उन दोनों से ज्यादा इंपॉर्टेंट वर्ड बेटा मैं आप लोगों के सामने लेकर आया परचेज। सर इसमें क्या नया है, हम जानते हैं। अरे आप जानते हो, लेकिन अभी इसी वर्ड के ऊपर बेटा बहुत सारी चीजें घूमेंगी और बहुत सारे कॉन्सेप्ट निकल कर आएंगे। इसलिए मैंने कहा ना कि हर एक शब्द बहुत मजेदार होने वाला है, हर एक नई टर्म जो मैं आप लोगों को देने वाला हूं बड़ी मजेदार होने वाली है। इसलिए कहानी को जारी रखते हुए हम आगे चलते हैं और आप लोगों को कहेंगे कि ध्यान से सुनते रहिएगा। मंत्री जी ने बोला कि किसी भी चीज को यूज करने के लिए उसे पहले क्या करना पड़ता है? बोलो, <clears throat> उसे पहले परचेज करना पड़ता है। आज अगर मैं ये कैलकुलेटर यूज कर रहा हूं तो पहले मैंने इसे परचेज करा। वो बच्चा अगर स्कूल में जाता है तो पहले फीस जमा कराता है। अगर वो बच्चा मॉल में घूमने जाता है तो वहां पर भी बेटा उसे कुछ चार्जेस देने पड़ते हैं घूमने के।
आप लोग मेले में घूमने चाहते हो तो एंट्री फीस लगती है कि नहीं लगती है? लगती है साहब। वो मेला गवर्नमेंट ऑर्गेनाइज कराए चाहे कोई भी ऑर्गेनाइज कराए, वहां पर फीस लगती है। उसी तरीके से वो बच्चा अगर कपड़े पहनता है तो कपड़े यूज करता है, कपड़े यूज करने के लिए पहले उसे वो कपड़े, क्लॉथ्स, मर्चेंडाइज क्या करना पड़ता है बोलो? खरीदना पड़ता है। वो बच्चा खाना खाता है चौपाटी पे जाकर, वो बच्चा बर्गर खाता है, वो बच्चा कोई भी चीज खाता है तो खाने से पहले बोलो, खाने से पहले उसे उसे क्या करना पड़ता होगा? उसे उस चीज को, उस पर्टिकुलर आर्टिकल या थिंग को परचेज करना पड़ता होगा। बोलो क्या करना पड़ता होगा? मैं सारे अच्छे बच्चे बताएंगे, बोलो परचेज करना पड़ता होगा। मानते हो कि नहीं मानते हो? मानते हैं सर। किसी भी चीज को, किसी भी रिसोर्सेज को जो हमें गवर्नमेंट दे, चाहे जो हमारे रेगुलर लाइफ में यूज हो, उसे हमें क्या करना पड़ेगा? परचेज करना पड़ेगा अगर हम उसे यूज करना चाहते हैं तो। बस यही मंत्री जी ने बात पकड़ ली और मंत्री जी ने बोला कि साहब यही वो शब्द है जिस शब्द पर मुझे टैक्स लगाना है। वाह, मंत्री जी ने बोला भाइयों बहनों क्या लगा दो? परचेज के ऊपर टैक्स लगा दो। परचेज के ऊपर क्या लगा दो? टैक्स लगा दो। यानी कि कोई भी इंसान अब से अगर कोई भी रिसोर्स, आर्टिकल, थिंग, कुछ भी बोलो, कोई भी प्रोडक्ट, देखो नए नए शब्द आए ना, article, thing, resource, product use करेगा और यूज करने से पहले खरीदेगा तो उसे उसके लिए टैक्स देना पड़ेगा। <clears throat> ये आइडिया लेकर गए साहब कौन? मंत्री जी राजा साहब के पास, और बोला कि बेटा आपकी समस्या का हमने समाधान निकाल लिया। क्या बोला मंत्री जी ने कि राजा साहब आपकी समस्या का हमने क्या निकाल लिया? बोलो समाधान निकाल लिया। और वो समाधान क्या था कि साहब आपने बोला था ना कि वो हमारा रिसोर्सेज तो यूज कर रहा है लेकिन हमको कुछ दे नहीं रहा, दे नहीं रही, क्या करोगे? देखो मैं आपके लिए सॉल्यूशन लेकर आया। यूज करने से पहले उसे उस चीज को खरीदना पड़ता है, मैंने खरीदने पर ही टैक्स लगा दिया। तो राजा साहब ने बोला कि अबे तू पागल हो गया है, पागल हो गया है, लोग मारेंगे पकड़ के, लोग कहेंगे कि सालो तुम खाने पे टैक्स लगाओगे, हम सुबह सुबह दूध पीते हैं दूध पे टैक्स लगाओगे, हम न्यूज़पेपर पढ़ते हैं तुम न्यूज़पेपर पे टैक्स लगाओगे, बोलो हम जो रोजमर्रा के काम करते हैं सब्जी खरीदते हैं सब्जी पे टैक्स लगाओगे, हम बीमार पड़ जाते हैं डॉक्टर को दिखाने जाते हैं हमारे डॉक्टर जो हमें देखता है उस पर टैक्स लगाओगे, आदमी मर रहा है तुम्हें टैक्स की पड़ी है, हम डॉक्टर को आदमी को बचाने की फीस दे रहे हैं तुम्हें टैक्स की पड़ी है, पागल हो गया कि तू मरवाएगा।
तो सुनो मंत्री ने क्या बोला, मंत्री ने बोला कि एक लिस्ट बनाते हैं और जो भी रोजमर्रा की जरूरतें हैं, क्या बोला मैंने, रोजमर्रा की जरूरतें यानी कि नेसेसिटीज। इकोनॉमिक्स में पढ़ते हो ना बेटा आप क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ के अंदर? हाँ सर पढ़ते हैं, eleventh standard and twelfth standard के अंदर नेसेसिटी गुड्स होते हैं, नेसेसिटी गुड्स, हाँ सर होते हैं। उनके ऊपर हम क्या नहीं लगाएंगे, उनके ऊपर हम gst नहीं लगाएंगे। रोटी और मकान, कपड़ा नहीं, कपड़ा तो बेटा फैशनेबल भी आता है ना, फैशनेबल भी आता है, तो कपड़े को नहीं छोड़ा। बोला नहीं नहीं कपड़े को नहीं छोड़ सकते, बाकी चीजों को छोड़ दो, कपड़े को नहीं छोड़ सकते, कपड़े को तो पकड़ना पड़ेगा। किन किन चीजों को छोड़ना है, यानी किन किन चीजों पे टैक्स नहीं लगाना है, उसकी क्या बना ली, बोलो लिस्ट बना ली। और बोला राजा साहब इनको छोड़ दो, बाकियों पे तो लगा लो। तो राजा साहब ने कहा फिर ठीक है, लेकिन रेट कम रखेंगे ताकि स्टार्टिंग में लोगों को प्रॉब्लम ना हो। रेट बहुत कम रखेंगे टैक्स का और सिर्फ उन चीजों पे लगाएंगे जो कि आवश्यकता से अधिक है, यानी मोर देन नेसेसिटी है। होटल में जाकर खाना खाएगा तो टैक्स लगेगा, पार्क में जाकर मस्ती करेगा तो टैक्स लगेगा, पिक्चर देखने मूवी देखने जाएगा तो टैक्स लगेगा। राजा साहब ने कहा हर इन चीजों पे टैक्स लगाएंगे जहां पर नेसेसिटी से ऊपर है। रोटी कपड़ा मकान, ठीक है ना, ये डायलॉग है ना बेटा, रोटी कपड़ा मकान। तो रोटी पे नहीं लगाएंगे, मकान पे नहीं लगाएंगे, लेकिन कपड़े पे तो लगाएंगे। एजुकेशन, हेल्थ केयर, जहां पर डॉक्टर साहब ध्यान रखेंगे वहां नहीं लगाएंगे। एजुकेशन पढ़ाई से रिलेटेड बात होगी क्योंकि नेसेसिटी है साहब, पढ़ना जरूरी है, तो टैक्स नहीं लगाएंगे। <clears throat> समझदारी के साथ उन्होंने एक लिस्ट बनाई और बोला इन चीजों को छोड़कर बाकी सभी की परचेजेस पर टैक्स लगाते ना राजा साहब, क्या दिक्कत की बात है। राजा साहब ने कहा ठीक है लगाओ साहब, लगा दिया। इस बार फिर से सिस्टम बनाया और सिस्टम बनाकर बोलो क्या लगा दिया, टैक्स लगा दिया। अभी सुनो हुआ क्या, असली मजे की बात तो अभी बाकी है। कोई भी बच्चा इधर उधर नहीं जाएगा, कोई भी बच्चा वीडियो बंद नहीं करेगा, सबको ये lecture पूरा देखना है, ठीक है। हाँ सर हम पूरा देखेंगे और मेरी बात को बहुत ध्यान से सुनेंगे। मैं क्या बोल रहा हूं, मैंने बोला कि मंत्री जी ने इसको इंप्लीमेंट कर दिया और बेटा इंप्लीमेंट करने पर पता है क्या हुआ, एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम सामने निकल कर आ गई। अब हो ये रहा था कि फॉर एग्जाम्पल कोई राम नाम का व्यक्ति है और वो राम नाम का जो पर्सन है वो कोई भी चीज खरीदता था, तो एक मंत्री ने क्या करा, एक सैनिक को लगा दिया, बोले काम कर उस राम के पीछे जा और उससे टैक्स लेकर आ। अब वो बेचारा दौड़ा दौड़ा सैनिक जाता था। सैनिक सैनिक मतलब कि राजा साहब के अंडर में जो उनकी जो प्रजा, जो उनकी सेना थी, सेना होती है सेना, अरे उनके यहाँ काम करने वाले लोग, उनको लगा दिया। ये समझ लो आप, उनके यहाँ काम करने वाले लोग, सेना के लोग, वॉरियर्स, उनको लगा दिया साहब कि जाके टैक्स लेकर आओ राम से। अब राम दिन में दस बार चीज खरीदता था तो एक जना भागा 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 उसके पीछे जाता था और टैक्स लेकर आता था। काफी बार राम क्या करता था, उन लोगों को चकमा दे देता था, कहता था साहब मैंने तो कुछ खरीदा नहीं, घर की तलाशी ले लो। अब वो घर की तलाशी लेने में टाइम वेस्ट करते रहते थे और वो उस चीज को खा जाता था। प्रॉब्लम आने लग गई। अब एक सैनिक जाता था तो दो सैनिक जाते थे, इतनी बड़ी जनसंख्या, इतने सारे लोग, अरे किस किस को पकड़ोगे, दिन में कितनी बार पकड़ोगे बताओ जरा। सारे के सारे सैनिक, सारे के सारे जितने भी वॉरियर्स थे, जितने भी सैनिक थे, उन सबको लगा दिया राजा साहब ने सिर्फ टैक्स वसूल करने के लिए कि साहब कोई किसी के पीछे भाग रहा है, कोई किसी के पीछे भाग रहा है, क्योंकि बेटा हर इंसान कुछ ना कुछ, पूरे राज्य, इतने बड़े राज्य, इतने बड़े किंगडम के अंदर कोई ना कोई कुछ ना कुछ क्या कर रहा था बताओ, कोई ना कोई कुछ ना कुछ खरीद रहा था। अभी कोई ना कोई कुछ ना कुछ खरीद रहा है और राजा साहब कह रहे हैं जाके टैक्स लेकर आओ, जाके टैक्स लेकर आओ, जाके टैक्स लेकर आओ। हो गई ना प्रॉब्लम। राजा साहब ने फिर से माथा पकड़ लिया। राजा साहब ने कहा साहब नहीं होना, हमसे काम नहीं होना। उसने मंत्री को बुलाया कि मंत्री मंत्री इधर आ, साहब एक भी सैनिक नहीं है हमारे पास, देख सब भाग रहे हैं इधर उधर टैक्स लेने के लिए। अगर ऐसे वक्त किसी ने हम पर हमला कर दिया तो सैनिक टैक्स कलेक्ट करेंगे कि लड़ाई करेंगे? बता भाई, तू ही बता, ये सिस्टम तेरा ही था। अभी इतने सारे लोग हैं, एक राम अगर दिन में चार से पांच बार खरीदता है और हमें राम के घर चार से पांच बार एक सैनिक को भेजना पड़ता है, करोड़ों की संख्या है हमारे पास, इतने सारे लोग हैं हमारे पास, किस किस को पकड़ेंगे बता भाई, किस किस को पकड़ेंगे? तो फिर मंत्री का दिमाग की चली बत्ती। मंत्री ने कहा बात तो सही है राजा साहब, बात तो सही है, ये तो दिक्कत की घड़ी आ गई, ये तो प्रॉब्लम क्रिएट हो गई। लेकिन उसने तुरंत बोला कि राजा साहब मेरे पास इसका सॉल्यूशन भी है। तो राजा साहब ने कहा अरे फटाफट बता भाई, फटाफट बता, क्या सॉल्यूशन है, tell me fast, tell me fast. तो उसने बोला कि कुछ भी नहीं करना राजा साहब, शब्द बदलना है। कुछ भी नहीं करना राजा साहब, सिर्फ शब्द बदलना है। शब्द बदलते ही सारी सिचुएशन नॉर्मल हो जाएगी। तो राजा साहब ने कहा भाई क्या शब्द बदलना है, क्या फटाफट बताना कौन सा शब्द बदलना है। उसने कहा कि परचेज की ऐसी की तैसी। उसने बोला साहब फिर से टैक्स लगाएंगे लेकिन परचेज पर नहीं, टन टन टन, सेल पर लगाएंगे।
परचेज पर नहीं सेल पर लगाएंगे। यस, इस बार फिर से टैक्स लगेगा, लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों परचेज पर नहीं सेल्स पर लगेगा। तो राजा साहब ने कहा कि अबे तू पागल हो गया है क्या, तू पागल हो गया, तू इतना समझदार मंत्री है मेरा, इतने अच्छे अच्छे मॉडल बनाकर लेकर आता है, टैक्स के टैक्स मॉडल्स बनाता है और ऐसी पागलों जैसी बात करता है। अबे क्या फर्क है खरीदने में और बेचने में, कोई खरीदेगा तो कोई बेचेगा, और अगर कोई बेचेगा तो कोई खरीदेगा। बात तो वही हुई ना, बात तो वही हुई, फर्क क्या पड़ा साहब? मैं आप लोगों से पूछता हूं, फर्क क्या पड़ गया? आपने एक शब्द बदल दिया, फर्क क्या पड़ गया? बोलो बच्चों, क्या फर्क पड़ गया, क्या फर्क पड़ा? सारे बच्चे बताओ, आप बताओ मुझे। राजा साहब तो नहीं समझ पाए बेटा, आप लोगों को जरूर समझ में आया होगा। राजा साहब नहीं समझ पाए, मंत्री ने कहा राजा साहब सुनो, बहुत बड़ा फर्क पड़ गया, अब टैक्स परचेस पर नहीं, अब टैक्स सेल पर लगेगा। मैंने शब्द बदल दिए, परचेज जो करता है पहले हम उससे मांग रहे थे, अब हम जो बेच रहा है उससे मांगेंगे। क्या बोला मैंने? जो बेच रहा है उससे मांगेंगे, परचेजर से नहीं, हम तो भैया सेलर से मांगेंगे। तो राजा साहब ने कहा कि अरे पागल, फिर तो कोई आदमी बेचेगा ही नहीं। क्यों बेचेगा साहब? वो कहेगा कि यार मैं तो कमाई करने के लिए बेच रहा हूं, आप पहले से मेरी कमाई पर, इनकम पर टैक्स ले रहे हो, मैंने कमाई करने के लिए दुकान खोली, आप पहले ही मुझसे क्या ले रहे हो बोलो, टैक्स ले रहे हो। और अब आप कह रहे हो कि एक तो मैं थोड़ा बहुत कमाऊंगा, थोड़ा बहुत मार्जिन, एक चीज को बेचकर उस पर एक थोड़ा सा मार्जिन मुझे मिलेगा कमाई का, और उसमें भी आपको टैक्स चाहिए साहब, ये क्या बात हुई? और राजा साहब ने एक बहुत बड़ी बात और बोली कि साहब हमें दुकानदार से टैक्स नहीं लेना, बेचने वाले से टैक्स नहीं लेना, क्योंकि हमारा नीतिमत्ता, हमारा इंटेंशन क्या था? हमारा इंटेंशन था जो भी यूज करता है। बेटा मैंने हाईलाइट कर कर दिया आप लोगों को, मैंने आप लोगों को हाईलाइट कर कर दिया। देखो मैं वापस से हाईलाइट करता हूं, बहुत बड़ा और बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड था ये यूज। यूज का मतलब होता है कंजम्पशन, जो कंज्यूम कर रहा है। क्या बोला मैंने? जो कंज्यूम कर रहा है हमें तो उससे टैक्स चाहिए। जो खरीद के खा रहा है, जो खरीद कर उसको यूज कर रहा है, कंज्यूम कर रहा है, हमें उससे टैक्स चाहिए, दुकानदार से टैक्स नहीं चाहिए। तो भाई तू क्या बोल रहा है कि सेल पर टैक्स लेंगे? तू क्या बोल रहा है कि सेल पर टैक्स लेंगे? अरे बाबा इस सेल पर टैक्स नहीं लेना, हमें तो परचेज पर ही लेना है।
तू क्यों फालतू में सेल पर टैक्स लगवाकर बारह बजवा रहा है? हमारा इंटेंशन नहीं है बेचने वाले से टैक्स लेना। तो मंत्री ने बोला राजा साहब आप बहुत बोलते हो, बीच बीच में बोलते हो, अरे पूरी बात तो सुन लिया करो मालिक। क्या बोला उसने? उसने बोला कि यार पूरी बात तो सुन लो मेरी। तो राजा साहब ने कहा अरे तू बोल यार, फटाफट बोल, पूरी बात बता, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, हमें नहीं चाहिए बेचने वाले से टैक्स। तो मंत्री ने बोला, और मंत्री ने क्या बोला पता है? बहुत बड़ी बात बोल गए मंत्री साहब। मंत्री साहब ने बोला कि साहब ये तो जरिया है, ये तो जरिया है, ही इज और she is just a medium. बेचने वाला तो क्या है बोलो? बेचने वाला तो जरिया है, सिर्फ एक जरिया, he is just a medium. तो राजा साहब ने कहा कि अबे तू क्या मीडियम मीडियम कर रहा है, क्या जरिया जरिया कर रहा है? उसने कहा राजा साहब देखो फिर बीच में बोले आप, अरे बीच में मत बोलो, बात तो सुनो। तो राजा साहब ने कहा बता बता बता, क्या मीडियम का क्या मतलब है? तो उसने बोला देखो जो सेलर है, जो बेच रहा है, वो जो खरीद रहा है उससे टैक्स लेगा। क्या बोला मैंने? जो बेच रहा है वो जो खरीद रहा है उससे टैक्स लेगा और हमको देगा, और हमको देगा। सीधा सा कॉन्सेप्ट है साहब, आप समझ क्यों नहीं पा रहे हो राजा साहब? तो राजा साहब ने कहा अच्छा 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 अच्छा, रुक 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 रुक, थोड़ा थोड़ा समझ में आया, रुक वापस समझा वापस समझा वापस समझा। तो उसने दिया एक छोटा सा एग्जाम्पल। उसने कहा देखो हमारे यहां राम था, पहले ये राम दिन में चार बार सामान खरीदता था, दस बार सामान खरीदता था, अरे कभी कभी तो पंद्रह बार सामान खरीदता था, और हमारे सैनिक को इसको पकड़ने के लिए पंद्रह बार जाना पड़ता था। यानी हमारा सैनिक राम के पास फिफ्टीन टाइम्स जाता था। क्यों जाता था? क्योंकि उसे टैक्स लेना होता था। तो हमारा सैनिक बिजी रहता था और राम कभी कहीं और कभी कहीं रहता था। कहां कहां पकड़े राम को? कभी राम कहीं चला जाता था, कभी राम कहीं चला जाता था, कभी इस शहर से खरीदता था तो कभी दूसरे शहर से खरीदता था, दूसरे शहर में जाकर तो हमें उसके पीछे पीछे दूसरे शहर में हमारे सैनिक को दौड़ाना पड़ता था। लेकिन अब राम जब भी जिस भी दुकान से, जब भी जिस भी दुकान से सामान परचेज करेगा, हम परचेज पर नहीं, हम तो भैया जो बेचेगा, जो सेलर भैया होंगे, जो परचेज नहीं जो सेल करेगा, जो परचेज नहीं जो सेल करेगा, उससे टैक्स लेंगे। और जैसा कि आप कंफ्यूज हो रहे थे कि हमें तो उससे टैक्स चाहिए जो कंज्यूम करेगा, तो साहब टैक्स वही देगा जो कंज्यूम करेगा, सेलर अपनी जेब से नहीं देगा, राम देगा।
इस बार राम देगा सेलर को, आगे होकर टैक्स देगा, और वो हम हमारे सिर्फ एक सैनिक को पूरे महीने में एक बार भेजकर, बार बार चक्कर नहीं लगाना, दिन में दस बार एक आदमी के पीछे चक्कर नहीं लगाना। अब तो सिर्फ महीने में एक बार जितने भी दुकानदार हैं, जितने भी बिजनेस करने वाले लोग हैं, जितने भी लोग बेचने वाले हैं, देखो साहब क्या क्या बोला मैंने, मैंने बोला ना एक एक वर्ड इंपॉर्टेंट है बेटा, मेरा बोला हुआ पूरा कंसंट्रेशन के साथ सुनिएगा। जितने भी बेचने वाले लोग हैं, बिजनेस करने वाले लोग हैं, दुकानदार हैं, सेल करने वाले लोग हैं, the focus is nothing but on a single word, that is sale, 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 sale and sale. This is the focus. कैमरे का फोकस सेट कीजिएगा राजा साहब। सेल करने वाले से टैक्स लेना है, लेकिन सेल करने वाला अपनी जेब से नहीं देगा, वो उसी इंसान से टैक्स लेगा जो यूज करेगा। जो क्या करेगा बोलो? यूज करेगा। वो खरीद के लेकर जा रहा है, अगर वो यूज करेगा, बोलो अगर वो यूज करेगा तो वो टैक्स देगा। किसको देगा? सेलर अंकल को देगा। किसको देगा बोलो? सेलर अंकल को टैक्स देगा। और फिर हम महीने में एक बार, जैसा कि मैं आपको कह रहा था, हम सिर्फ हमारे सिपाही को महीने में एक बार भेजेंगे सेलर के पास, और वो सेलर से क्या ले आएगा? वो महीने भर में कलेक्ट हुआ, क्या बोला? मंथली कलेक्शन, क्या बोला? M O N T H L Y, वो मंथली कलेक्शन वो किससे ले आएगा बोलो? वो मंथली कलेक्शन मेरे दोस्तों वो ले आएगा उस सेलर से, और वो आ जाएगा राजा साहब के पास। बोलो राजा साहब के पास वो पैसा आ जाएगा। समस्या का निकाल दिया समाधान। बोला परचेज पर नहीं सेल पर लगाएंगे। बोलो परचेज पर नहीं सेल पर लगाएंगे। और सेलर अपनी जेब से नहीं देगा, देगा वही इंसान जो पहले भी दे रहा था। परचेज पर उसे पकड़ना पड़ रहा था, लेकिन अब दुकानदार को पकड़ना है। और राजा साहब को उसने एक बात और समझा दी मेरे दोस्तों। बोलो क्या समझा दी? उसने बोला कि राजा साहब, राम तो कभी कहीं और कभी कहीं मिलता था, दुकानदार नहीं भाग सकता क्योंकि उसकी दुकान है।
उसका एड्रेस परमानेंट नेचर का है, वो अपनी दुकान लेकर इधर उधर नहीं दौड़ेगा, उसे पकड़ना आसान है। यानी कि बेटा आप कॉमन सेंस लगाओ और मंत्री की बात को समझने की कोशिश करो। मंत्री ने बोला खरीदने वाले ज्यादा हैं, बेचने वाले कम हैं। This is the moral of the story. मंत्री के इस मॉडल का, इस समाधान का, इस सॉल्यूशन का सिर्फ एक ही राज था, और वो राज, वो मिस्ट्री ये थी कि साहब बेचने वाले कम हैं, खरीदने वाले ज्यादा हैं। अब ज्यादा लोगों को पकड़ना आसान है या कम लोगों को पकड़ना, आप बता दो। इतना दिमाग और इतना कॉमन सेंस तो आप में भी है दोस्तों कि हम कम लोगों को पकड़ सकते हैं ज्यादा लोगों के बजाय। अगर मैं आपको कहूं हजार के घर जाओ तो वो कठिन है सौ के घर जाने के बजाय। आप सौ के घर जल्दी पहुंच जाओगे, हजार लोगों के घर पहुंचने में टाइम लगेगा। और हम सब जानते हैं कि बेचने वाले कम हैं, खरीदने वाले ज्यादा। अगर हमारे देश की पॉपुलेशन आज 135 करोड़ है, 135 CR, तो आपको क्या लगता है कि 135 करोड़ ही बेचने वाले होंगे? पेटीएम एक है, डिश टीवी टाटा स्काई एक है, जियो एक है, रिलायंस एक है, डाबर एक है, पार्ले एक है, समझ रहे हो? लेकिन पार्ले, डाबर, पेप्सोडेंट, कोलगेट, ये सब एक है, इनको यूज करने वाले आप भी जानते हो करोड़ों लोग हैं दोस्तों। अब उन करोड़ों को पकड़ना आसान है या फिर एक कंपनी को पकड़ना आसान है, आप बता दो किसको पकड़ना आसान है? बस यही सॉल्यूशन दे दिया किसने उस वक्त, उस मंत्री ने यही सॉल्यूशन दे दिया राजा साहब को कि परचेज पे नहीं साहब, सेल पर टैक्स लगाओ। बेचने वाले को बोलो कि तू बेच रहा है ना, तू सेल कर रहा है, तू पकड़ ले, तू पकड़ ले परचेजर को और उससे टैक्स लाकर साहब हमको दे दे, दैट्स इट। टैक्स तो वो पहले भी दे रहा था परचेजर, टैक्स वो अभी भी दे देगा, लेकिन उसको पकड़ना कठिन था, तुझे पकड़ना आसान है। इतना आसान समाधान बेटा यहां पर उसने निकाल दिया। बोलो किसी भी बच्चे को यहां तक कोई भी समस्या है क्या? बोलो, अरे बोलो बोलो बोलो, किसी को भी कोई भी प्रॉब्लम है क्या? नहीं सर, हमको अभी तक सब कहानी अच्छे से समझ में आई। और ये तो कहानी थी, मैंने पहले भी बोला, अभी तो मैं प्रैक्टिकली पढ़ाना बाकी है। अभी तो मैं सिर्फ क्या बना रहा हूं, बेस बना रहा हूं। बेबी को बेस पसंद है और सर को कॉन्सेप्ट पसंद है, तो अभी तो सिर्फ कॉन्सेप्ट डेवलप कर रहे हैं साहब, अभी तो डिटेल में समझना बाकी है। थियरी तो अभी मैंने आपको रीड ही कहां कराई, अभी तो मैं थियरी रीड कराऊंगा और फिर थियरी लर्न कराऊंगा, डोंट वरी, बने रहिए मेरे साथ। मंत्री जी ने राजा साहब को क्या बोला? मंत्री जी ने राजा साहब को बोला कि बस ये सॉल्यूशन अपना लीजिए, आपका काम हो जाएगा। और बेटा उसके बाद सालों साल तक ये कॉन्सेप्ट चलता रहा और किसी को भी कोई प्रॉब्लम नहीं आई।
सब टैक्स जमा कराते रहे। और सब सबसे बड़ी बात यह थी साहब के टैक्स जमा करा रहे थे, परचेजर को पता भी नहीं चल रहा था। क्या बात कर रहे हो साहब? हाँ, राम को पता भी नहीं चलता था कि मैंने टैक्स जमा करा दिया, क्योंकि बेटा टैक्स को इस तरह प्राइस में मिला दिया जाता था जिस तरह पानी में नमक मिल जाता है। क्या बोला मैंने? जिस तरह पानी में, पानी बेटा वाटर एंड सॉल्ट कॉम्बिनेशन, जिस तरह वाटर में सॉल्ट को मिला देते हैं उसी प्रकार जो कॉस्ट होती थी, जो प्राइस होती थी प्रोडक्ट की, प्रोडक्ट की जो प्राइस होती थी उसी में टैक्स को मिला दिया जाता था और पता ही नहीं चलता था। सौ रुपए की चीज है, वो कहता सिर्फ ठीक है सौ रुपए की ले पकड़ सौ रुपए, लेकिन पता ही नहीं चलता था सौ रुपए में दो रुपए टैक्स के हैं, सौ रुपए में दो रुपए टैक्स के हैं, उसको पता ही नहीं चलता था। और वो देते देते भी खुशी खुशी दे देता था, उसको कोई प्रॉब्लम नहीं होती थी। इतना जोरदार सिस्टम बना दिया। और बेटा ये तो ऐसा सिस्टम था कि सोचो अगर बच्चा होता है और बच्चा 22 से 23 साल कमाने पहुंचेगा, सोचो अपना मेन प्रॉब्लम क्या थी? द मेन प्रॉब्लम ये थी बेटा, this is the main problem कि जब बेबी बॉर्न करेगा और बॉर्न करने के बाद जब वो बेटा बड़ा होकर इनकम देना चालू करेगा और तब जाकर उस इनकम पर टैक्स लगना चालू होगा। जब वो इनकम क्रिएट करेगा तब टैक्स लगेगा। लेकिन इसका बहुत बड़ा सॉल्यूशन हमने ये निकाल लिया कि अब तो वो हर जो चीज यूज करेगा, हर जो चीज यूज करेगा, बोलो क्या करेगा? यूज करेगा, उस यूसेज पे हमें टैक्स मिलता चला जाएगा। कभी भी कंट्री के अंदर प्रॉब्लम नहीं आएगी, जितनी पॉपुलेशन बढ़ेगी उतना ही टैक्स बढ़ेगा। कनेक्ट कर दिया साहब यूसेज के साथ, यूज के साथ किसको कनेक्ट कर दिया बोलो? टैक्स को कनेक्ट कर दिया मंत्री जी ने, और मंत्री जी ने बहुत बड़ी समस्या का समाधान कर दिया। आगे चलकर धीरे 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 समय बदला, राज्य देश में परिवर्तित हुए, राज्य देश में परिवर्तित हुए, और बेटा वही वही राज्य, वही राजा साहब का जो राज्य हुआ करता था वो हमारा भारत देश कहलाया। सर क्या पागल बनाते हो आप? <laughs> क्या पागल बनाते हो बेटा? पागल बनाना जरूरी है। पॉइंट यहाँ पर पागल बनाने का नहीं है, पॉइंट मैं आपको धीरे धीरे ट्रैक पर लेकर आ रहा हूँ, धीरे धीरे ट्रैक पर लेकर आ रहा हूँ, पागल नहीं बना रहा हूँ। मुझे बेस बनाना जरूरी था, इसलिए मैंने इस कहानी का क्या लिया, सहारा लिया। हालांकि कहानी के किरदारों से आप लगभग लगभग परिचित हो गए होंगे कि कौन क्या है और कौन क्या है। हालांकि मैं अभी फॉर्मल इंट्रोडक्शन कराऊंगा हर एक किरदार का कि राजा साहब कौन थे, मंत्री कौन था, सबका आपका परिचय बिल्कुल होगा, फॉर्मली होगा। लेकिन अभी आप मेरी बात को सुनिए कि वो जो राज्य हुआ करता था वो धीरे धीरे हमारा भारत देश बन गया।
और हमारे भारत देश में जब सरकारें बनी, जब हमारा भारत देश आजाद हुआ, क्या हुआ? जब हमारा भारत देश आजाद हुआ तो भारत देश ने देखा कि ये बहुत अच्छा सिस्टम वो इतने साल पहले जो राजा हुआ था वो बना गया, और इस सिस्टम को हम अब हमारे आजाद देश के अंदर, भारत आजाद हुआ और आजाद देश के अंदर भी हम इस सिस्टम को कंटिन्यू करेंगे। ये सब कहानी का पात्र हैं, ध्यान दीजिएगा। कुछ काल्पनिक है लेकिन कुछ हकीकत है, इसलिए मैं समझा रहा हूं कि भारत का देश क्या हुआ, बोलो भारत का देश आजाद हुआ, भारत देश आजाद हुआ। और उन्होंने इस सिस्टम को क्या रखा, वो राजा साहब जो बनाए गए थे वो राजा साहब बहुत अच्छे थे, उन्होंने अपने राज्य का हमेशा ध्यान रखा और ये दो बड़े सिस्टम वो लेकर आए, एक तो इनकम बेस्ड टैक्स और एक यूसेज यानी कि सेल बेस्ड टैक्स। क्योंकि बेटा यूज करने के लिए क्या करना पड़ेगा बोलो, खरीदना पड़ेगा, और कोई खरीदेगा तो कोई बेचेगा, और बेचते ही वो क्या कर लेगा, खरीदने वाले से टैक्स कलेक्ट करके गवर्नमेंट को दे देगा। यानी कि दो बड़े टैक्सेस का निर्माण हुआ, जिसे हमारे भारत देश ने क्या बोला पता है आप लोगों को बेटा, जो इनकम वाला टैक्स था, जो इनकम वाला टैक्स था आप लोगों को पता ही नहीं चला। कहानी सुनते सुनते बेटा मैंने आपको इनकम टैक्स बता दिया। ये आपका दूसरा सब्जेक्ट है जिसका नाम है Direct Taxes. नाम डायरेक्ट क्यों है ये भी बताऊंगा, नाम इनडायरेक्ट क्यों है ये भी बताऊंगा, लेकिन आपको कहीं ना कहीं हल्का फुल्का तो पता चल ही गया होगा कि नाम क्यों डायरेक्ट है और नाम क्यों इनडायरेक्ट है। और बेटा ये इंट्रोडक्शन हुआ इनकम टैक्स का, जहां पर इनकम पर बेस होकर टैक्स दिया जाता था, यानी two lakh fifty thousand, five lakh rupees, ten lakh rupees, जो एग्जाम्पल हमने लिया था, जो एग्जाम्पल बेटा मैंने लिया था आप लोगों को पता भी नहीं चला, लेकिन आपने टैक्स कैलकुलेट करना सीख लिया। आज शाम को आप घर पर जाकर बोल सकते हैं, आज शाम को आप घर पर जाकर क्या बोल सकते हैं कि मम्मी मम्मी पापा पापा अपनी इनकम बताओ, मैं आपको टैक्स निकाल के बताता हूं। सर ये तो आपने एग्जाम्पल लिया था, ये एग्जाम्पल प्रैक्टिकल एग्जाम्पल है। बिल्कुल बेटा ये प्रैक्टिकल एग्जाम्पल है, subject to a few more things, कुछ चीजें हम इसमें और एडलेस करेंगे तो एग्जैक्ट टैक्स निकल कर आ जाएगा, लेकिन हाँ मोटा मोटी तौर पर ब्रॉड व्यू में यही आपका है इनकम टैक्स, जो आप इनकम पर बेस होकर देते हो। और मजे की बात, जो दूसरा टैक्स था ना बेटा, जो दूसरा टैक्स था जो मैंने आपको पढ़ाया, जो मंत्री जी ने राजा साहब को बताया, वही टैक्स बाद में जाकर बना आपका सेल्स टैक्स। ओ अब समझ में आया सर आप सेल वर्ड पर इतना फोकस क्यों कर रहे थे, क्यों परचेज वर्ड को काट कर सेल वर्ड लगा दिया गया, क्योंकि उसी का नाम बाद में पड़ गया सेल्स टैक्स।
समय अनुसार सेल्स टैक्स बदला बेटा, और सेल्स टैक्स बदलकर उसका नाम रख दिया गया। नाम सुनकर कोई भी बच्चा डरेगा नहीं, नाम सुनकर बेटा कोई भी बच्चा डरेगा नहीं, ठीक है। हाँ, इसलिए तभी एक ही शर्त पे नाम बताऊंगा कि नाम सुनकर डरना नहीं है, मैं उसका जूस निकालकर आप लोगों को समझाऊंगा, यह मेरी वादा है, यह मेरा वादा है, इसलिए डरना मत बेटा। उसी का नाम बाद में बदलकर हो गया वैट। क्या हो गया? V A T, VAT. Sir VAT क्या होता है, ये क्या चीज है? अरे मैंने बोला ना, सिर्फ नाम बता रहा हूं, बहुत डिटेल में जूस निकालेंगे और जूस निकालकर इसको समझेंगे, ये मेरा आप लोगों से वादा है, छोड़ेंगे नहीं इसको, इस शब्द की बैंड बजाएंगे साहब। एग्जाम्पल दे देकर प्रैक्टिकली समझाऊंगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और बाद में बेटा वही वैट बदल गया और उसका नाम हो गया, आप लोगों के सामने मैं रख रहा हूं एक नया शब्द जिसका नाम है gst, gst, जो आपके सब्जेक्ट का पार्ट है और जो आप पढ़ने यहां पर मेरे से आए हैं। बेटा समय के साथ नाम बदले, नाम हुआ सेल्स टैक्स, फिर हुआ वैट और फिर कहीं ना कहीं हुआ gst. राम बोलो, घनश्याम बोलो, मोहन बोलो, प्यारे बोलो, राम मोहन घनश्याम मोहन प्यारे, राम श्याम घनश्याम मोहन प्यारे। क्या बोला मैंने? राम श्याम घनश्याम मोहन प्यारे। नाम अलग है लेकिन चीज एक ही है, भगवान एक ही है। उसी प्रकार सेल्स टैक्स बोलो, चाहे वैट बोलो, चाहे gst बोलो, बेटा नाम अलग अलग है लेकिन कॉन्सेप्ट वही है, चीज वही है। <clears throat> बोलो समझ आया कि समझ नहीं आया? समझ आया सर। ये दो चीजें उस वक्त वो मंत्री जी ने बेटा इंट्रोड्यूस करी, डेवलप करी <clears throat> और उसे ही हमारे आजाद भारत देश में अपनाया गया। लेकिन पता है, मेरी बात को बहुत ध्यान से सुनना, अभी कहानी खत्म नहीं हुई है, अभी कहानी खत्म नहीं हुई है। जिस वक्त वो देश आजाद हुआ, भारत देश आजाद हुआ मेरे दोस्तों, हमारे जो स्वतंत्रता सेनानी थे, हमारे जो लीडर्स थे, उन लीडर्स ने सोचा कि वो राजा का इंटेंशन अच्छा था, उस राजा का इंटेंशन अच्छा था मेरे बच्चे, इसलिए उसने सिर्फ ये बिल्कुल जो काम के और आवश्यक टैक्स थे वो लगाए। क्या बोला मैंने? जो आवश्यक टैक्स थे, जो इंपॉर्टेंट टैक्स थे, जिन्हें लगाना जरूरी था, उन टैक्स को लगाया। लेकिन अगर इसी तरह हमने पावर खुली छोड़ दी टैक्स लगाने की, तो हो सकता है इसका कोई गलत फायदा भी उठा ले। हो सकता है कोई राजा, कोई मिनिस्टर आने वाले सालों में हम तो रहे ना रहे क्या पता, जो लीडर्स थे, देश आजाद हुआ उस वक्त जो लीडर्स थे उन्होंने कहा कि साहब ऐसे काम नहीं चलेगा, क्योंकि ऐसे तो बेटा आज हम हैं तो हम संभाल लेंगे, कल हम नहीं होंगे। हमें भविष्य फ्यूचरिस्टिक सोच रखनी होगी, फ्यूचरिस्टिक विजन रखना होगा। और फ्यूचरिस्टिक विजन रखते हुए हमें कुछ ऐसे नियम कानून, कुछ ऐसे rules, regulations, principles laid down करने पड़ेंगे, यानी रखने पड़ेंगे, लोगों को देने पड़ेंगे, जिनके थ्रू इस देश को चलाया जाएगा सही तरह से। उन्होंने सोचा साहब इस तरह से अगर कोई भी टैक्स लगाएगा, देखो उस राजा ने टैक्स लगाया, उस पर भरोसा था, उसकी जरूरत थी और उसने बिल्कुल सही किया, उसने कुछ भी गलत नहीं करा। What he did is hundred percent correct, उस पर विश्वास था। लेकिन बेटा उस चीज का गलत उपयोग, उस चीज का गलत इस्तेमाल किया जा सकता था आने वाले लोगों के द्वारा। इसलिए जब देश आजाद हुआ तो हमारे लीडर्स ने सोचा कि क्यों ना हम एक ऐसी चीज बनाएं, एक ऐसी किताब बनाएं, एक ऐसी बुक बनाएं जिस बुक के अंदर हम क्या लिख कर देंगे। बताओ सारे बच्चे बताएंगे, जिस बुक में हम क्या लिख कर देंगे, जिस बुक में हम रूल्स, जिस बुक में हम रेगुलेशंस और जिस बुक में हम प्रिंसिपल्स लिख कर देंगे। बोलो, रूल्स, रेगुलेशंस और प्रिंसिपल्स लिख कर देंगे। हम स्ट्रक्चर डेवलप करके देंगे कंट्री को रन करने का, ताकि जितनी पावर हम देंगे उतनी ही पावर के तहत टैक्स लगाया जाएगा। मन से कोई भी टैक्स नहीं लगा सकता, कोई भी सरकार अपने मन से अपने मन से टैक्स नहीं लगा पाएगी। हम यहां पर क्या डिफाइन कर देंगे बोलो, रूल्स एंड रेगुलेशंस के साथ साथ बेटा हम पावर्स क्या डिफाइन कर देंगे, पावर्स डिफाइन कर देंगे, ऑथोरिटी डिफाइन कर देंगे। हम पावर्स डिफाइन कर देंगे, हम ऑथोरिटी डिफाइन कर देंगे कि जिसके पास जितनी पावर है वो उतना ही काम कर सकता है। तो हर कोई गवर्नमेंट, हर कोई सरकार और हर कोई आने वाला राजा गलत टैक्स नहीं लगा पाएगा, क्योंकि उसके पास टैक्स लगाने की पावर ही नहीं होगी। हम पावर डिफाइन कर देंगे। उन लोगों ने बहुत सोच समझकर इस किताब को बनाया और बेटा यही किताब, आप सबको हिंट लग गया होगा बेटा मैं किसकी बात कर रहा हूं, यही किताब आगे जाकर कहलाई, आगे जाकर कहलाई और आप सब बेटा हर साल सेलिब्रेट करते हो ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ जनवरी, और बहुत ही जल्द आने भी वाली है, ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ जनवरी आने भी वाली है बेटा, ट्वेंटी ट्वेंटी वन की ट्वेंटी सिक्स्थ जनवरी आने वाली है। छब्बीस जनवरी वो दिन था और वो साल था बेटा नाइनटीन फिफ्टी, वो साल था बेटा नाइनटीन फिफ्टी।
जिस दिन उस किताब के नियम और कानूनों को लागू कर दिया गया इस देश के ऊपर, 26 जनवरी 1950, 26 ऑफ जनवरी 1950। और अब तो बेटा किताब का नाम मुझे बताने की जरूरत भी नहीं है, आप सभी समझ गए होंगे। I am talking about the constitution, the constitution of India. बेटा मैं भारत के संविधान की बात यहां पर कर रहा हूं। भारत का संविधान पावर देता है टैक्स लगाने की। क्या बात कर रहे हो सर? बिल्कुल, मैंने बोला ना बेटा, अभी हर चीज मैं आपके सामने धीरे धीरे थाली में परोस रहा हूं, सिर्फ बेस बनाने के लिए। मेरी बात को समझने की कोशिश करना। I am just giving you in small quantity, मैं आपके दिमाग को धीरे धीरे डोज दे रहा हूं, ठीक है। नए नए शब्द आपके सामने रख रहा हूं, नई नई बातें आपके सामने रख रहा हूं, लेकिन ध्यान रखना ये बहुत स्मॉल क्वांटिटी में दे रहा हूं ताकि एक बेस डेवलप हो सके। बाद में इसी स्मॉल क्वांटिटी को हम लार्ज क्वांटिटी में डिस्कस करेंगे। बहुत डिटेल में डिस्कशन होने वाला है हर एक चीज के ऊपर, लेकिन अभी बेस बनाने के लिए हर चीज आपको स्मॉल तरीके से दिखाई देनी जरूरी है, क्योंकि बेटा मैं सब कुछ लिंक करूंगा और जब मैं लिंक करूंगा तो पिक्चर एकदम क्लियर हो जाएगी, क्रिस्टल क्लियर। अभी हर चीज आपको ब्लर ब्लर नजर आ रही होगी क्योंकि मैं नई नई चीजें रखता जा रहा हूं, लेकिन एंड में जब इन सारी चीजों को रखने के बाद मैं एक साथ कनेक्ट करूंगा तो आप कहोगे साहब मजा आ गया, अच्छा ये बात थी। आप लोगों को बहुत मजा आएगा उस वक्त जब मैं कनेक्ट करूंगा, क्योंकि कनेक्ट करते ही एकदम क्लियरिटी आ जाएगी। अभी आपको लग रहा होगा कि मैंने धीरे धीरे टैक्स बताया, फिर मैंने आपको इनकम टैक्स बताया, फिर मैंने आपको gst बताया, अभी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया कहां से आ गया बीच में, बताऊंगा ना, बहुत डिटेल में बताऊंगा। लेकिन अभी जो सीक्वेंस चल रहा है वो क्या चल रहा है साहब? राजा साहब थे, राजा साहब ने दो टैक्स के सिस्टम बनाकर दिए। बाद में हमारा देश क्या बन गया साहब? भारत देश बन गया। अंग्रेजों ने हम पर राज किया, हमसे टैक्स वसूला, बाद में हमारा देश आजाद हुआ। देश आजाद होने के बाद हमने कहा कि वो राजा साहब ने जो टैक्स बनाया था, अंग्रेजों ने भी उसे फॉलो करा, हम भी उसे फॉलो करेंगे, हम भी टैक्स लगाएंगे ताकि हमें भी क्या मिलती रहे, बोलो क्या मिलती रहे, रेवेन्यू मिलती रहे और हम इस देश का भला कर सकें। लेकिन उन लीडर्स ने, उन पॉलिटिशियंस ने, उन लोगों ने सोचा कि अगर इस तरह पावर खुली छोड़ दी देश को चलाने की तो कोई कैसे चलाएगा और कोई कैसे चलाएगा, लोगों के साथ अन्याय भी हो सकता है। हो सकता है कि वो राजा तो अच्छा था, आने वाले राजा अच्छे ना हो, वो गलत तरीके से लोगों से टैक्स के नाम पर वसूली करेंगे। क्या करेंगे बोलो? वसूली भाई, वसूली भाई, वसूली भाई, वसूली करेंगे। और हम नहीं चाहते कि वसूली हो, इसलिए हम power, authority, rules, regulations, principles एक किताब में लिखकर दे देते हैं और उस किताब का नाम रखा द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया।
और ये किताब पावर देती है किसी भी गवर्नमेंट को, किसी भी राजा को टैक्स लगाने की। अगर पावर नहीं है इस किताब के अंदर तो कोई भी टैक्स नहीं लगा सकता। और बेटा वही राजा साहब बाद में चलकर, वही राजा साहब बाद में चलकर, अब बेटा मैं फॉर्मली इंट्रोड्यूस कर रहा हूं, no I am introducing formally, हालांकि मुझे पता है आप सब समझ चुके हो, but still this is a formal introduction of the characters of this story in front of you. Your Raja Sahab is none other than, is none other than your government of India, your government of India. वो राजा साहब बाद में जाकर कन्वर्ट हो गए, और किस में कन्वर्ट हो गए बोलो? वो राजा साहब कन्वर्ट हो गए बेटा आकर बोलो किसमें? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में बेटा आपके राजा साहब कन्वर्ट हो गए, यानी कि अब रेवेन्यू कौन इकट्ठा करेगा, एक्यूमुलेट करेगा, गवर्नमेंट एक्यूमुलेट करेगी। जो भी टैक्स होगा वो किसको मिलेगा? गवर्नमेंट को मिलेगा। और गवर्नमेंट की जिम्मेदारी होगी कि वो उस टैक्स को डेवलपमेंट के पर्पस के लिए, और जो राज, राजा का राज्य हुआ करता था, राजा का जो राज्य हुआ करता था, दैट राज्य is no going to get convert into your country. जो राज्य जिस किंगडम, जिस किंगडम की बात मैं किया करता था, that kingdom is now get converted into, that kingdom is now get converted into your country. वो किंगडम बेटा आपकी <clears throat> कंट्री यहां पर बन गई। किसी को कोई प्रॉब्लम है? नहीं है सर, किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है। आई होप आपको भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। राजा साहब बन गए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, राज्य और जो किंगडम था वो बन गया आपका कंट्री। कोई दिक्कत है नहीं है साहब, कोई दिक्कत नहीं है। बेटा जो आपके सेलर अंकल उस वक्त थे वो आज आपके सेलर ही हैं, वहां कोई चेंज नहीं हुआ। जो उस वक्त माल बेचते थे, जो बिजनेसेस हुआ करते थे, वो आज भी बिजनेसेस ही हैं। और जो बायर हुआ करते थे बेटा वो आज आपकी पब्लिक है, जो पहले भी थी और आज भी है। There is no change in that case. बस जो राज्य राज्य में बार बार बोल रहा था, राज्य का भला करेंगे और राज्य को डेवलप करेंगे, राज्य का के, के यूज में उस मनी को लेकर आएंगे। किसके यूज में? राज्य के इस्तेमाल में, राज्य के लिए इस्तेमाल करेंगे, है ना? हाँ सर। और वो कौन करता था? राजा करता था। अब हम बोलेंगे कि गवर्नमेंट का ये काम होगा कि वो अपनी कंट्री को क्या कर कर चलेगी, बोलो डेवलप कर कर चलेगी उस पैसे से। और जो कि मैं बार बार बोला करता था, स्मॉल अमाउंट और स्मॉल क्वांटिटी, जिसे मैंने आपको बोला भी था कि उसे टैक्स का नाम दिया गया, उससे ही बेटा आज आप टैक्स के ही नाम से जानते हो, उसमें कोई भी चेंज नहीं हुआ।
बस हमने ये समझ लिया कि टैक्स ब्रॉड ब्रॉड लेवल पर राजा जी ने जो डेवलप किए थे वो दो तरीके के थे। जो टैक्स राजा जी ने डेवलप किए थे वो दो तरीके के थे। बोलो कितने तरीके के? दो। और हम जानते हैं कि उनमें से एक था जो इनकम पर लगता था, इसलिए उसका नाम रख दिया गया था इनकम टैक्स, और दूसरा था जो सेल्स के बेसिस पर बनाया गया था, वो शब्द पर जिस पे हमने इतना फोकस किया था, इसलिए उसका नाम बोलो क्या रख दिया गया? सेल्स टैक्स रख दिया गया। Now you are all the way, आप चलते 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 डेट बैक से प्रेजेंट में आ चुके हो। आप इतना पीछे गए थे, you are going that back, but now you are in all the way present. आज की दुनिया में आ चुके हो। राजा साहब चले गए साहब, देश भी आजाद हो गया, हमारे पास में हमारा संविधान यानी कॉन्स्टिट्यूशन भी आ गया। और कॉन्स्टिट्यूशन समझने के बाद हमने हमारी पूरी कहानी को आज के प्रेजेंट सिनेरियो से लिंक कर दिया। और इसी के साथ बेटा डेढ़ घंटे की पढ़ाई हमने यहाँ पर करी, डेढ़ घंटे हमने इस कॉन्सेप्ट को समझने में लगाया। बोला हाँ कि ना? हाँ साहब। और अब हम लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, और इस ब्रेक के बाद मैं पूरी की पूरी कहानी को आपको रीड करवाने वाला हूं, एक एक कॉन्सेप्ट को, किसके साथ? हमारी बुक के साथ, यानी कि हमारे नोट, जो मैंने कहा था ना चैप्टर नंबर वन आपका होगा, वही चैप्टर नंबर वन की अब हम नोटिंग पर आने वाले हैं। और नोटिंग से रीड करवाकर समझाकर मैं आपको लिंक कराऊंगा, आपको हर एक चीज ऐसे ऐसे समझ में आएगी, क्योंकि आपने कहानी बहुत अच्छे से समझ ली। तो फटाफट से लेते हैं बेटा एक फाइव मिनट्स का शॉर्ट ब्रेक, जिसके अंदर आप भी पानी पियेंगे, मैं भी पानी पीऊंगा और फटाफट से वापस आएंगे। तो बेटा have a short tea break.
आगे दोस्तों, हाँ सर ब्रेक हो गया पूरा, हाँ सर ब्रेक हो गया पूरा, पानी वानी पी लिया, आराम कर लिया, हाँ सर कर लिया। अब बेटा जितना भी अपन ने देख लिया था उसे हम एक एक कर कर, मैंने बोला था ना मैं बहुत डिटेल में समझाऊंगा, हाँ अब वो वक्त आ चुका है। तो कहानी के अंदर जितने भी शब्दों का हमने प्रयोग किया, मतलब कि जितने भी शब्द हमने यूज़ करे, जितने भी वर्ड्स हमने यूज़ करे, उन सभी वर्ड्स को अब हम डिटेल में समझने वाले हैं। तो सारे के सारे बच्चे फटाफट से आ जाएंगे मेरे पास एक एक शब्द को डिटेल में समझने के लिए। तो बेटा सबसे पहला शब्द और सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड जो हम समझने वाले हैं वो है टैक्स। जी हाँ दोस्तों, टैक्स क्या होता है? सर ये नोटिंग हमको करनी है क्या, ये नोटिंग हमें रजिस्टर में उतारनी है क्या? बेटा जहां पर भी नोटिंग करवानी होगी मैं खुद आपसे नोटिंग करवाऊंगा, बेफिक्र रहो, ये सब का सब अपनी किताब में लिखा हुआ है, आपको वहां से मिलेगा, वहीं से आपको प्रिंट निकालना है और रीड करना है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। सब बना रखे हैं, सारे डायग्राम बना रखे हैं। ये सिर्फ मैं आपको क्लास नोटिंग इसलिए होती है ब्लैक बोर्ड पे समझाने के लिए मैं लिखता हूँ, है ना, वो ब्लैक बोर्ड होता था, ये स्मार्ट बोर्ड होता है, तो इसलिए ये नोटिंग आपको नहीं करनी है, ये सब आपको कराए कराए मिलेगा। लेकिन अगर उसके बावजूद आप चाहते हो कि ये नोटिंग आपको मिले जो मैं कर रहा हूँ, जितनी भी वर्किंग करता हूँ ना मैं, जितना भी रफ वर्क कह लो या समझाने के लिए जितना भी लिखता हूँ, ये देखो ये सारा, ये सारा अगर आप चाहते हो कि आपको बेटा मिले तो मैं ये सारा का सारा आपको ईमेल कर दूंगा, या जो भी हमारा रजिस्टर्ड बच्चों का ग्रुप है WhatsApp Group, उसमें मैं आपको ज्वाइन कर दूंगा, तो बेटा वहां से आपको ये मिल जाएगा, ठीक है। तो अगर आपको ये चाहिए तो मुझे बेटा कहीं पर भी मैसेज कर देना, चाहे व्हाट्सएप पे मैसेज कर देना, चाहे आप मुझे Telegram पर मैसेज कर देना, ये मैं आपको हंड्रेड परसेंट डिलीवर कर दूंगा पीडीएफ के अंदर, ठीक है। तो ये भी मिल जाएगा आपको। अगर आपको ये क्लास नोटिंग चाहिए मेरी पढ़ाई हुई बुक तो वैसे भी मिलेगी, और जो मैं क्वेश्चंस प्रैक्टिकली सॉल्व करवाऊंगा वो बेटा मैं आपको बता दूंगा कि आपको नोट करने हैं रजिस्टर के अंदर, ठीक है। हाँ, तो यहाँ तक तो आपको कोई टेंशन नहीं होनी चाहिए। अब फटाफट से आ जाओ पढ़ाई के ऊपर। तो पहला वर्ड बेटा मैंने आपको बताया, क्या बताया? टैक्स। अब इस वर्ड को पकड़ेंगे और उसका जूस निकालेंगे, देखना कोई दिक्कत की बात नहीं है। सबसे पहले मैंने टैक्स समझाने के लिए आपको एक वर्ड बोला कि साहब टैक्स क्या था? टैक्स था अ कंपलसरी, क्या बोला बेटा मैंने? अ कंपलसरी एक्सटोर्शन। क्या बोला? A compulsory extortion, a compulsory extortion किस चीज का? Of money, of money, a compulsory extortion of money.
बेटा एक इंपॉर्टेंट वर्ड यहां पर आ रहा है और वो है एक्सटोर्शन। क्या आ रहा है बोलो? एक्सटोर्शन। कंपलसरी का मतलब पता है, मनी का मतलब फॉर द टाइम बीइंग पता है। अभी के लिए मनी का मतलब आपका इतना सा होना चाहिए, पैसा, गांधी जी। अभी के लिए साहब गांधी जी समझ लो, मनी का मतलब गांधी जी, मनी बोले तो गांधी जी। लेकिन एक थोड़ा सा टेक्निकल वर्ड है और वो है एक्सटोर्शन। एक्सटोर्शन का मतलब बेटा आप ये समझ लो छीनना, छीनना, और छीन भी रहा हूं कंपलसरी, मतलब कि छीनना ही पड़ेगा। और क्या छीनना पड़ेगा? पैसा, गांधी जी छीनने पड़ेंगे। अब इसका तात्पर्य यानी कि इसका मीनिंग क्या हुआ साहब? इसका मतलब हुआ साहब सीधा सीधा गुंडागर्दी। इसका सीधा सीधा मतलब क्या हुआ? इसका सीधा सीधा मतलब यही हुआ ना साहब, गुंडागर्दी कर रहे हैं। अब ये तो गुंडागर्दी वाली बातें होंगी ना मेरे प्यारे दोस्तों, सही बोल रहा हूँ? हाँ सर सही बोल रहे हैं, ये तो गुंडागर्दी हो गई। अब मेरे प्यारे बच्चे बताओगे कि अगर मैं ये कहूँ कि मैं तुमसे छीनूंगा और कंपलसरी छीनूंगा, पैसे छीनूंगा, कंपलसरी एक्सटोर्शन ऑफ मनी, तो मैं तो तुम्हारे साथ गुंडागर्दी कर रहा हूं ना। लेकिन बेटा इसलिए ये डेफिनेशन कंप्लीट नहीं मानी गई और इसलिए इस डेफिनेशन के अंदर एक और लाइन ऐड कर दी गई। इसलिए इस डेफिनेशन के अंदर एक और लाइन ऐड कर दी गई मेरे प्यारे बच्चों, और बोला गया compulsory extortion of money made under under any law. Wow, और तब जाकर बेटा ये डेफिनेशन आपकी कंप्लीट हुई। <clears throat> क्या बोला, ध्यान से सुनिएगा मेरी बात को। मेड अंडर एनी लॉ, यानी एक और वर्ड आपके सामने आया और वो आया बेटा लॉ। सब समझाऊंगा, मैं कहीं नहीं भाग रहा, आप टेंशन मत लो, बस मेरी बात को सुनते चलो। Compulsory extortion of money, compulsory extortion of money, जबरदस्ती छीनूंगा लेकिन कानून के तहत छीनूंगा। तो जब कानून बन जाता है और कानून के तहत कोई चीज छीनी जाती है, गांधी जी छीने जाते हैं, तो गुस्सा तो बहुत आता है, हो तो गुंडागर्दी ही रही है, लेकिन इसे गुंडागर्दी का नाम नहीं देंगे। नाना साहब कोई भी इसे गुंडागर्दी नहीं बोलेगा, ये तो टैक्स है। तो बेटा तमाचा तो गाल पे पड़ रहा है, लेकिन आप इसे ज्यादती नहीं बोल सकते। तमाचा तो पड़ेगा लेकिन ज्यादती नहीं है। क्यों? क्योंकि भैया हम तो कानून के तहत ले रहे हैं, और इसलिए तो चोरी होती है, क्योंकि लोगों को यही लगता है साहब कि ये तो ज्यादती है, ये तो हमारे ऊपर अत्याचार है, इसलिए तो लोग टैक्स चुराते हैं। कोई टैक्स भरता है क्या? नहीं भरता साहब। नहीं, मैं ये नहीं कह रहा हूं कोई टैक्स नहीं भरता है, सब टैक्स भरते हैं साहब, ईमानदार आदमी टैक्स भरता है, लेकिन मन में तो आती है ना कि थोड़ा सा चुरा लिया जाए, इसलिए तो टैक्स सेविंग करते हैं आप लोग।
टैक्स बचाने का हर प्रयास करते हैं, हर एक कोशिश करते हैं, क्योंकि है तो एक साहब गुंडागर्दी, लेकिन गुंडागर्दी अगर कानून के तहत की जाए तो उसे गुंडागर्दी नहीं कहते। गुंडागर्दी के ऊपर आपने सफेद चादर ओढ़ा दी। क्या ओढ़ा दी बेटा? सफेद चादर। अब वो चीज चमक रही है, shining bright like a tax. अब वो टैक्स की डेफिनेशन बन गई। तो देखो कितना सिंपल शब्दों में बेटा मैंने आपको समझाने की कोशिश करी कि टैक्स का मतलब क्या होता है। टैक्स का मतलब होता है a compulsory extortion of money. सारे बच्चे मेरे साथ बोलेंगे, आप लोग नहीं बोलेंगे, ज्यादा शोर नहीं मचाएंगे, बट हाँ आप लोग सारे बच्चे ऑनलाइन वाले मेरे साथ बोलेंगे compulsory extortion of money made under any law. क्या बोलेंगे? Compulsory extortion of money made under any law. Compulsory extortion of money made under any law. याद हो गया साहब? दो सेंटेंस बताए मैंने। पहली थी गुंडागर्दी, लेकिन जैसे ही गुंडागर्दी को सफेद चादर ओढ़ाई, आ हम तो कानून के तहत ले रहे हैं और कानून के तहत लेना गलत नहीं है। क्या बोला मैंने? कानून के तहत लेना गलत नहीं है, इसलिए उसको क्या बोल दिया बेटा? इसलिए उसको मेरे प्यारे बच्चों टैक्स का नाम मिल गया। I hope अब इस शब्द का इन डिटेल मतलब आपको समझ में आ गया होगा। ऐसे ही बेटा मैं एक एक शब्द को उठाऊंगा और उसको समझाऊंगा, इसलिए टेंशन की बात नहीं है। मुझे सिर्फ आठ से नौ क्लासेस, eight to nine classes आपका साथ चाहिए। उसके बाद देखो तुम लोग, तुम्हें मजा आएगा, तुम मेरा साथ नहीं छोड़ोगे, ये गारंटी है अगर तुमने एट से नाइन क्लास अटेंड कर ली। अभी मैं तुम्हें पकड़ के रखने के लिए जिद कर रहा हूं, आठ से नौ क्लास होने के बाद आप मुझे पकड़ के रखने की जिद करोगे, ये मेरी गारंटी है। हाँ क्या ना? हाँ सर। तो अब मेरी बात को ध्यान से सुनो, बातें बीच बीच में करते रहता हूँ मैं ताकि बच्चे का मन लगा रहे। तो मैंने बोला साहब टैक्स है, और टैक्स की डेफिनेशन हमने डिटेल में समझी कि गुंडागर्दी है, लेकिन गुंडागर्दी कानून के तहत हो रही है। अब बच्चा बोलता है साहब कि कानून का मतलब बता दो, कानून का मतलब बता दो। बेटा अभी अभी मैंने बोला था, याद करो कहानी जब सुनाई थी तो क्या बोला था? कानून लाने के लिए पावर होनी जरूरी है। आहा, कानून होने के लिए क्या जरूरी है? कानून होने के लिए पावर होनी जरूरी है। सर ये तो आपने पावर बताई, कानून का मतलब तो बताया ही नहीं। अरे सब बताऊंगा ना यार, लॉ का मतलब इतने डिटेल में एक डायग्राम के थ्रू समझाऊंगा, आपको मजा आ जाएगा। बस थोड़ी सी शांति रखो। अभी समझ लो लॉ का मतलब होता है कानून, हिंदी में समझ लो कानून। अभी इसमें क्या क्या होता है क्या क्या नहीं होता है सब समझाऊंगा। तो कानून लाने के लिए अभी अभी कहानी के एंड में मैंने क्या बताया था, कानून लाने के लिए पावर चाहिए, और वो पावर कहां से आएगी? अरे वाह, सारे बच्चों का बिल्कुल सही जवाब बेटा, वो कानून, बहुत सही जवाब सभी का, वो आएगी कॉन्स्टिट्यूशन से।
बोलो वो कहां से आएगी? वो आएगी साहब कॉन्स्टिट्यूशन से। कॉमन सेंस की बात है, आप खुद सोच के देखो, अगर ऐसा हम टैक्स का डेफिनेशन बना देते कि कानून बनाओ और गुंडागर्दी करो, सब कानून में लिख दो कि टैक्स लेना है और लोगों पे अत्याचार करो, दस हजार प्रकार के टैक्स बना दो, ये भी टैक्स, वो भी टैक्स, ये भी टैक्स, वो भी टैक्स, नहीं कर सकते। इसलिए नहीं कर सकते साहब क्योंकि ये जो कानून है ना, ये जो कानून, इस कानून को लाने के लिए पावर चाहिए, और वो पावर आपको कौन देगा? वो पावर बेटा आपको ये संविधान देगा, कॉन्स्टिट्यूशन देगा। और उन लोगों ने, मैंने कहा था ना, वो जो लीडर्स थे, वो पॉलिटिशियंस थे, वो बहुत ही समझदार लोग थे, फ्यूचरिस्टिक व्यू था उनका, इसलिए उन्होंने पहले ही इस तरह से कॉन्स्टिट्यूशन को ड्राफ्ट किया मेरे बच्चा कि कॉन्स्टिट्यूशन के तहत कोई भी सरकार, उन्होंने सरकार बनाने का सिस्टम ही ऐसा बनाया कि कोई भी सरकार क्या नहीं कर सकती, इस तरीके की चीटिंग नहीं कर सकती, कोई भी कानून बनाकर, एरा गेरा नत्थु गेरा कानून बनाकर लोगों को परेशान नहीं कर सकती। बोलो हाँ क्या ना? हाँ सर। और अभी तो आप लोगों को पता ही है बेटा, वो एग्रीकल्चर एक्ट को लेकर क्या चल रहा है, वैसे ही बहुत परेशानियां आ रही हैं, लोग धरने पे उतर गए, प्रॉब्लम चल रही है ना बहुत सारी। बट हालांकि मैं कहूंगा कि बिना कानून को समझे, बिना कानून को पढ़े और बिना कानून को समझे किसी पर भी विश्वास नहीं करना चाहिए। That's it, इससे ज़्यादा मैं कुछ भी नहीं बोलूंगा, ठीक है। हाँ सर, तो वापस आ जाओ बेटा, और हम ये समझते हैं कि लॉ, लॉ बनाने की पावर, देखो लॉ और लॉ बनाने की पावर कहाँ से आती है बोलो? संविधान से आती है। ये मैंने आपको यहाँ पर एक पॉइंट और लिंक करा दिया। तो बेटा एक मैंने आपको टैक्स बता दिया, और यहाँ पर दूसरा पॉइंट मैंने आपको लॉ कहाँ से बनेगा, लॉ कॉन्स्टिट्यूशन से बनेगा। अगर कॉन्स्टिट्यूशन में पावर है तो बनेगा, अगर कॉन्स्टिट्यूशन में पावर नहीं है मेरा बच्चा तो लॉ आप नहीं बना सकते। तीसरा पॉइंट आपके पास आता है और वो आता है कि साहब टैक्स लगाना क्यों है? अरे भैया पर्पस क्या है, पर्पस तो बता दो, पर्पस क्या है? तो बेटा सभी को अच्छे से पता है कि पर्पस गवर्नमेंट के क्या है। गवर्नमेंट का पहला पर्पस, भैया गवर्नमेंट के पास पैसा कहां से आएगा? What is the source of revenue? What is the source of revenue? Tax is the source of revenue for government. बेटा source of revenue for government क्या होता है? टैक्स ही तो होता है। देखो याद करते जाओ मेरे साथ साथ मुन्ना, याद करते जाओ। क्वेश्चन अगर आ जाएगा आपके पास मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन कि what is the purpose of levying taxes, और वहां पर आपके पास ऑप्शन होगा it is a major source of revenue to the government, आग बंद करके उसको टिक करके आ जाना, वो सही ऑप्शन होगा।
पर्पज यही है gst, gst लगाने का चाहे इनकम टैक्स लगाने का, मोटा मोटी बोलेंगे टैक्स लगाने का पर्पज यही है, क्योंकि बेटा टैक्स से बहुत सारा पैसा गवर्नमेंट के पास आता है, तो गवर्नमेंट चाहती है सब पैसा आता रहे, पर्पज पैसा आता रहे। और गवर्नमेंट बेटा जो डेवलपमेंट करती है उसके लिए जो पॉलिसी बनाती है उस पॉलिसी के अंदर भी टैक्स का बहुत बड़ा रोल होता है। आप सब बेटा हर साल सुनते होंगे आपके साथी फ्रेंड्स से या फिर सीनियर्स से या फिर पापा या मम्मी से, या फिर आप अखबार में पढ़ते होंगे, न्यूज़ में सुनते होंगे कि बजट आ रहा है, हर साल बजट आता है, टीवी में देखते हो कभी अंकल कभी आंटी एक किताब खोलकर खड़ी हो जाती हैं और बहुत घंटे तक बोलती रहती है, बोलती रहती है, बीच बीच में पानी पीती है, फिर बोलती रहती है, बोलती रहती है। वो दो तीन घंटे तक जो बोलती है बेटा वो बजट होता है। बोलो क्या होता है? बजट, देश का बजट। जैसे आपके घर में आपकी मम्मी और आपके पापा बजट बनाते हैं कि हम एक महीने, अगले महीने हमारे घर को कैसे चलाएंगे, कहाँ से पैसा आएगा, कहाँ को पैसा जाना है, क्या क्या खर्चे हैं, क्या क्या इनकम है, वो सब हिसाब लगाकर एक बजट बनाते हैं। बिल्कुल उसी प्रकार पूरे साल देश को कैसे चलाना है, how to run the country for the whole year is budgeted by the government. उस चीज का गवर्नमेंट बजट बनाती है और बेटा उस बजट के अंदर टैक्स का बहुत बड़ा रोल होता है। Tax is a very important instrument. आहा, क्या बोला मैंने? आहा, मैंने बोला tax is a very important instrument, it's a very important instrument, instrument in fiscal policy, in fiscal policy. Fiscal policy बेटा, फिस्कल पॉलिसी, फिस्कल पॉलिसी क्या होता है सारे बच्चे मुझे गूगल कर कर बताएंगे। आप लोगों को होमवर्क दे रहा हूं, इस वर्ड का मतलब मुझे बताना है। सारे बच्चे मुझे ग्रुप में व्हाट्सएप करके बताएंगे हमारे प्यारे बच्चे कि फिस्कल पॉलिसी का मतलब बेटा क्या होता है। इकोनॉमिक्स आप लोग पढ़ते हो, पॉलिसीज मेरे से ज्यादा अच्छे से समझते हो, सारे बच्चे बताएंगे फिस्कल पॉलिसी का मतलब। उस फिस्कल पॉलिसी को बनाने में बहुत बड़ा रोल होता है। टैक्स एक इंस्ट्रूमेंट की तरह काम करता है और फिस्कल पॉलिसी बनाई जाती है बेटा to stimulate, to stimulate economic, to stimulate economic growth, to stimulate economic growth, यानी कि बेटा इकोनॉमिक ग्रोथ को बढ़ाने के लिए। स्टिमुलेट का मतलब क्या होता है? बढ़ाना, यानी कि स्टिमुलेट मतलब कि बढ़ाने के लिए। किसको बढ़ाने के लिए बोलो? इकोनॉमिक ग्रोथ को बढ़ाने के लिए फिस्कल पॉलिसी बनाई जाती है। और फिस्कल पॉलिसी के अंदर टैक्स का अपना एक बहुत महत्वपूर्ण रोल होता है, एक बहुत महत्वपूर्ण किरदार होता है, वो एक इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट की तरह काम करता है। तो पॉलिसी बनेगी, उसमें टैक्स का अगर ध्यान रखेंगे तो देश का डेवलपमेंट होगा, सीधी सी बात।
तो ये पर्पस है साहब टैक्स लगाने का। पहला पर्पस है कि पैसा आएगा, रेवेन्यू आएगा और उस रेवेन्यू को पॉलिसी के अंदर इस तरह से सेट करेंगे कि देश का डेवलपमेंट होगा। बोलो हाँ के ना? अरे समझाओ ना भैया, समझाओ, कोई दिक्कत यहाँ तक? पर्पज समझा, सिर्फ छोटे छोटे से बेटा मैंने आपको दो पर्पज बताए। एक, टैक्स लगाते हैं साहब क्योंकि ये रेवेन्यू का सोर्स है, और दूसरा ये फिस्कल पॉलिसी का एक इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट बनता है। पॉलिसी बनाते हैं देश को डेवलप करने के लिए, यानी इनडायरेक्टली मैं ये कह सकता हूं कि देश को डेवलप करने के लिए, देश को इकोनॉमिकली डेवलप करने के लिए टैक्स का अपना बहुत महत्वपूर्ण रोल होता है। तीसरी बात आती है बेटा पर्पस के बाद यूज। आप सभी सोच रहे होंगे साहब पर्पस तो समझ लिया, लेना क्यों है समझ लिया, बट लेने के बाद उसका यूज क्या करना है ये भी बता दो। तो बेटा यूज तो मैं एक ही शब्द में समझा दूंगा, पब्लिक सर्विसेज। पब्लिक सर्विसेज, साहब पब्लिक को सर्विस देने के लिए हमें इसका इस्तेमाल करना है। अरे बोलो ना, सही है ना? किसके लिए इस्तेमाल करना है बोलो? पब्लिक को सर्विस देने के लिए। यहां तक किसी को भी, किसी भी बच्चे को अगर कोई समस्या है तो वो मुझे बताएगा, क्योंकि अब मैं फाइनली आप लोगों के सामने पेश करने वाला हूं जिसका था आपको बेसब्री से इंतजार बेटा, हमारी किताब यानी हमारे नोट्स। ये रहे आपके नोट्स और ये रहा बेटा आपका chapter number one, introduction and constitution. थोड़ी बात करेंगे संविधान की, और इंट्रोडक्शन में तो कहानी हम आपको सुना ही चुके हैं। बेटा पढ़ने में मजा आ रहा होगा मैं उम्मीद करता हूं। चलो आ जाओ बेटा, देखो chapter number one introduction and constitution बताने की जरूरत ही नहीं है, आप मेरे से ज्यादा समझदार हैं। तो बेटा introduction and constitution, okay sir. और बेटा इसके अंदर जो सबसे पहली और सबसे इंपॉर्टेंट बात निकल कर आ रही है वो क्या निकल कर आ रही है? देखो पहला पॉइंट आप सभी के सामने आपको दिखाई दे रहा है, what is tax, what is tax, tax क्या होता है। और आपको बेटा उम्मीद करता हूं क्लियर कट तरीके से डिफाइन भी नजर आ रही होगी, बहुत ही शानदार तरीके से। और डिफाइन क्या है सभी बच्चे देखेंगे, अ कंपलसरी एक्सटोर्शन। देखो क्या लिखा हुआ है, a compulsory extortion of money money money, compulsory extortion of Gandhi ji साहब। गांधी जी को जबरदस्ती आपके पास से खींच कर ले जाएंगे तो गुंडागर्दी कहलाएगी, इसलिए हमने एडिशन किया एक और लाइन का, और वो लाइन थी मेड अंडर एनी लॉ। बोलो वो लाइन क्या थी? वो लाइन थी मेड अंडर एनी लॉ। सारे बच्चे बताएंगे क्या थी वो line, made under any law, यानी किसी भी कानून के तहत अगर आप लोगों से गांधी जी की यानी कि पैसे की वसूली की जाती है, क्या की जाती है बोलो, वसूली की जाती है, तो वो कहलाता है बेटा टैक्स। तो that gonna be your first point of your book. पहला पॉइंट आप सभी को नजर आ रहा होगा, व्हाट इज टैक्स। सारे बच्चे मेरे साथ बोलेंगे compulsory extortion of money made under any law. फटाफट से चलते हैं बेटा दूसरे पॉइंट के ऊपर। हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं Levy of Taxes, टैक्स लगाने के लिए क्या करना होगा? टैक्स लगाने के लिए पावर चाहिए होगी कॉन्स्टिट्यूशन की, यानी बेटा tax is levied by government. देखो बोल्ड कर रखे हैं ना मैंने, बोल्ड करके लिखा, गवर्नमेंट लेवी करेगी अपनी पावर को एक्सरसाइज कर कर। गवर्नमेंट को पावर कहां से मिलती है? कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया से मिलती है। यानी कि देखो सेकंड पॉइंट क्या था? Constitution of India. Third point की बात करेंगे मेरे प्यारे बच्चों, Purpose of Tax अभी अभी पढ़कर आए, primary source of revenue to the government. और दूसरा point, used as an instrument of fiscal policy to stimulate economic growth. बोलो हाँ क्या ना? हाँ सर, ये लाइन भी समझ में आई, ये सब मैंने आपको याद करवा दिया था और लिखवा दिया था, है ना। Instrument of fiscal policy to stimulate economic growth. अगली बात करते हैं बेटा यूजेस। अरे वाह सर, यूजेस तो हमको बहुत अच्छे से आते हैं। पॉइंट नंबर फोर पर सारे बच्चे फोकस करेंगे। हम Uses of Tax की बात कर रहे हैं, किसकी बात कर रहे हैं बोलो? हम Uses of Tax की बात कर रहे हैं। It helps the government to provide public services. अरे वाह, सारे बच्चे बताएंगे। देखो मेरा फोकस इधर है, पब्लिक सर्विस। किसकी बात कर रहा हूँ बेटा मैं? इसकी बात कर रहा हूँ, पब्लिक सर्विसेज। दिखाई दे रहा है कि नहीं दे रहा है? हाँ सर दिखाई दे रहा है। इसकी बात कर रहा हूँ मैं, पब्लिक सर्विसेज। वापस बताऊं, ये रहा। अरे हाँ बस, हाँ भाई, पब्लिक सर्विसेज। और पब्लिक सर्विसेज में क्या आता है मेरे प्यारे बच्चों? देखो कंस्ट्रक्शन ऑफ रोड, बेटा रोड गवर्नमेंट बनवाती है, हॉस्पिटल गवर्नमेंट बनवाती है, पब्लिक पार्क और स्कूल्स भी गवर्नमेंट बनवाती है। तो कहीं ना कहीं हम मोटा मोटी तौर पर बोल सकते हैं, in a broad view we can say that, क्या बोल सकते हैं बताओ मेरे को, कि पब्लिक सर्विसेज के लिए गवर्नमेंट टैक्स के पैसे का इस्तेमाल कर कर चलेगी। वेरी वेरी गुड। और अब एंट्री होती है बेटा आप सभी के सामने Types of Taxes. क्या बोला मैंने? Types of Taxes. तो बेटा यहां पर एक छोटी सी मेमोरी टेक्निक दे रखी है जिसको अभी आप for the time being ignore करोगे। मैं बताऊंगा इसका फुल फॉर्म क्या है और आपको कैसे याद कराया जाएगा। ये बिंगर जो आपके सामने लिखा है, बी स्क्वायर इंगर, बिंगर आपको कैसे बेटा सारे के सारे पॉइंट्स याद करवा देगी वो आपको मैं बताऊंगा। लेकिन अभी हम एक एक पॉइंट को डिटेल में पहले समझ के चलेंगे। तो जैसा कि हमने देखा था बेटा, दो तरीके के टैक्सेस थे। एक इनकम बेस्ड टैक्स था, याद करो जो मंत्री जी ने पहली सलाह दी थी वो इनकम बेस्ड की दी थी, जिसको हमने बोला था, बोलो क्या बोला था? हमने बोला था इनकम टैक्स। और दूसरे तरीके का जो टैक्स था बेटा वो कौन से तरीके का टैक्स था बताओ? सेल्स टैक्स। हाँ के ना? हाँ सर। अब मैं आपको कुछ चीजें <clears throat> और डिटेल में समझाता हूं। जब बेटा हमने इनकम टैक्स की बात करी थी, जब हमने इनकम टैक्स की बात करी थी तो मुझे अच्छे बच्चे बताएंगे टैक्स कौन दे रहा था। Sir for example Ram uncle थे और राम अंकल इनकम क्या कर रहे थे? अर्न कर रहे थे।
राम अंकल इनकम अर्न कर रहे थे और अगर राम अंकल की इनकम ट्वेंटी एक लिमिट से ऊपर टू लाख फिफ्टी थाउजेंड, कितनी थी बोलो? टू लाख फिफ्टी थाउजेंड, यानी एक लिमिट थी बेटा टू लाख फिफ्टी थाउजेंड, उस लिमिट से ऊपर जाती थी तो राम अंकल को टैक्स देना पड़ता था। बोलो हाँ कि ना? हाँ साहब, राम अंकल का टैक्स बनता था और उनको देना पड़ता था। यानी मुझे एक बात बताओ, यहां पर इनकम अर्न और इनकम के ऊपर टैक्स पे कौन कर रहा है? दोनों ही काम कौन कर रहा है बोलो? गवर्नमेंट को पेमेंट का काम और जेब से किसके जा रहे हैं सर? दोनों ही काम राम के साथ हो रहे हैं। राम की ही जेब से जा रहा है, राम की ही जेब से जा रहा है और राम ही पे कर रहा है। अरे वाह, फोकस करना बात बात पे बेटा, है ना। मैंने क्या बोला? मैंने बोला कि who is paying to the government? Ram. और whose liability is to pay to the government also Ram. सब देना भी राम को है और दे भी राम ही रहा है, देना भी राम को है और दे भी राम ही रहा है। किसको भैया? गवर्नमेंट को। यानी यहां पर बेटा गवर्नमेंट तमाचा किसके गाल पे मार रही है? राम के गाल पे मार रही है, और बेचारा खा भी राम ही रहा है, गाल पे भी राम के ही पड़ रहा है और खा भी राम ही रहा है। राम किसी और को नहीं दे सकता ये तमाचा, क्योंकि कमाई उसकी है तो टैक्स भी उसको ही देना पड़ेगा। बोलो हाँ के ना? हाँ। लेकिन मेरे प्यारे मित्रों, मेरे प्यारे भाइयों बहनों, मेरी बात को ध्यान से सुनो। लेकिन जब बेटा याद करो हमने सेल्स टैक्स की बात करी थी ना, जब हमने इनकम टैक्स की बात नहीं, जो दूसरे नंबर का सुझाव था, तो वहां पर उसने क्या बोला था कि परचेज पर नहीं सेल पर लगाएंगे। मेरी कहानी याद करो, परचेज पे नहीं सेल पर लगाएंगे। बोलो किस पर टैक्स लगाएंगे? सेल पर टैक्स लगाएंगे। और आप बहुत अच्छे से जानते हो, बहुत अच्छे से समझते हो कि वहां मैंने एक सुझाव दिया था, मंत्री जी ने एक सुझाव दिया था कि एक काम करते हैं, यूसेज बेसिस पर टैक्स लगेगा, और यूसेज बेसिस पर अगर टैक्स आपको लगाना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, मेरे सारे बच्चे बताएंगे। टैक्स ले लिया जाएगा सेलर के द्वारा, टैक्स ले लिया जाएगा सेलर के द्वारा, और टैक्स दे दिया जाएगा सेलर के द्वारा गवर्नमेंट को, और टैक्स दे दिया जाएगा बेटा सेलर के द्वारा किसको बोलो? गवर्नमेंट को। किसी भी बच्चे को प्रॉब्लम है तो मुझे बताएगा। हमने बोला था प्राइस में इंक्लूड कर देंगे, याद है? सौ रुपए में दो रुपए, पता भी नहीं चलेगा। यानी कि हमने अगर यहां पर इससे सौ रुपए दिए, इससे हमने सौ रुपए लिए, तो बेटा सौ रुपए में 98 प्लस टू का कॉम्बिनेशन था। 98 किसका पैसा है? सेलर का पैसा है, लेकिन दो रुपया सेलर का पैसा नहीं है, वो राजा साहब का पैसा है, उसे राजा साहब को वापस करना पड़ेगा। सेलर की लाइबिलिटी है कि उसे राजा साहब को देना पड़ेगा। यानी बेटा राजा साहब को सेलर दो रुपए आगे क्या कर देगा बोलो? पास ऑन कर देगा।
लेकिन यहां पर मजे की बात क्या है वो समझो बेटा। अब मैं आपको फील कराऊंगा, कॉन्सेप्ट फील कराऊंगा और आपको फील आना चाहिए कि यहां पर तमाचा किसके गाल पर पड़ा। अरे बताओ यार, तमाचा किसके गाल पर पड़ा, बताओ मेरे दोस्तों। तमाचा पड़ा साहब किसके गाल पे, पता है? सेलर के गाल पे। क्योंकि बेटा सेलर को जेब से देने पड़ रहे हैं दो रुपए, लेकिन सेलर ने वही तमाचा आगे पास ऑन कर दिया आपके गाल पे। सेलर ने यहां पर तमाचा पास ऑन कर दिया। इंसिडेंस ऑफ टैक्स, यानी टैक्स की मार। क्या बोला मैंने? इंसिडेंस ऑफ टैक्स, टैक्स की मार। जो मार पड़ी है ना टैक्स की, वो टैक्स की मार सेलर ने आगे क्या कर दी, बोलो बोलो बोलो, पास ऑन कर दी। यानी कि आगे उसे पास कर दिया मेरे दोस्त। किसको? परचेजर को। बोला मेरे गाल पे पड़ा, मैं तेरे गाल पे मार देता हूं, तेरे से दो रुपए ले लेता हूं। उसने बेटा उससे दो रुपए ले लिया, हमको नहीं मतलब, हमने तो सेलर को बोला तू माल बेचेगा तेरी जिम्मेदारी है, तू सेलर से, तू परचेजर से ले चाहे ना ले, दैट इज योर रिस्पॉन्सिबिलिटी, हमने तेरे पे डाल दिया। तू परचेजर से ले चाहे ना ले, हमें मतलब नहीं है, हम तो महीने के एंड में आ जाएंगे तेरे से लेने, क्योंकि तेरी लाइबिलिटी थी कलेक्ट करना। बोलो लाइबिलिटी किसकी थी? यहां पर देखो दोनों सिस्टम में डिफरेंस समझो मेरे दोस्त, इधर आओ। यहां पर लाइबिलिटी किसकी थी बोलो? राम की। और पे भी किसको करना था? राम को। बेटा यहां पर दोनों ही चीजें राम के ऊपर थी, यहां पर किसी और को अपॉइंट नहीं किया गया था क्योंकि जरूरत ही नहीं थी। सब दिख रहा है, तू कमा रहा है तू दे, हम क्यों भांगे, तेरे को आके देना पड़ेगा, तू कमा रहा है तू दे। वहां पर ऐसे नहीं बोल सकते थे ना कि तू खरीद रहा है तो तू दे, क्योंकि खरीदने का सबूत नहीं था, कमाने का सबूत है। आप खरीदने का सबूत कैसे पकड़ोगे? सेलर से ही तो पकड़ोगे ना कि हाँ उसने बेचा। कमाने का तो सबूत है साहब, साल के एंड में पता लग ही जाएगा, जैसे ना तैसे पता लगा ही लेंगे तूने कमाया कि नहीं कमाया, कोई दिक्कत नहीं आएगी वहां पे। और फिर देखो साल के एक बार ही जाना पड़ेगा, उस इंसान को साल में एक बार ही पकड़ना पड़ेगा, बार बार नहीं भागना उसके पीछे इनकम टैक्स के अंदर, सिर्फ एक बार जाना है और पता लगाना कि साहब तूने कितना कमाया, उसी दिन उसको उधर बिठाकर उसका हिसाब कर देंगे, जीडीपीआई कर देंगे, साहब साल भर में कितना कमाया बता दे, वरना हम हिसाब लगा लेंगे। एक बार का झंझट है, और टैक्स भी मिल जाएगा और उसी से मिल जाएगा और उसी को देना है। लेकिन इधर ऐसा नहीं हो रहा, इधर आओ इधर आओ इधर आओ, इधर ऐसा नहीं हो रहा। इधर दे कौन रहा है, दे कौन रहा है? सेलर। लेकिन झेल कौन रहा है, झेल कौन रहा है? बायर। गवर्नमेंट को देने वाला सेलर है, लेकिन झेलने वाला जिसकी जेब से रुपया गया वो था बायर। और यही हम चाहते थे, क्योंकि हम चाहते थे टैक्स वो दे जो यूज करे, जो यूज करेगा वो टैक्स भरेगा, जो यूज नहीं करेगा वो टैक्स नहीं भरेगा। सेलर ने यूज नहीं करा तो सेलर ने टैक्स नहीं भरा। अगर सेलर सौ चीज खरीद के लाता अगर सेलर सौ चीज खरीद के लाता और सौ चीज आगे बेचता तो सौ के सौ पर बेटा उसको क्या देना पड़ता बोलो? आगे टैक्स देना पड़ता सरकार को। अब चाहे बेटा उसने सौ चीज बेची, उस पर टैक्स लिया हो या ना लिया हो, वो किसकी जिम्मेदारी बना दी? लाइबिलिटी बना दी इसकी, यानी इसकी सिर्फ लाइबिलिटी है बेटा। देखो इधर क्या था, लाइबिलिटी और पेमेंट दोनों राम का था, यहां पर लाइबिलिटी राम की है, पेमेंट राम नहीं कर रहा, पेमेंट कर रहे हैं साहब बायर अंकल, जेब से जा रहा है बायर अंकल कर, लाइबिलिटी शिफ्ट कर दी और पेयर शिफ्ट कर दिया, पेमेंट शिफ्ट कर दिया, payment is shifted on to the usage. Usage बोले तो परचेजर, जिसने परचेज करी, जिसने परचेज करी उसने यूज करा, उसको टैक्स देना है, और ये टैक्स का पैसा है, ये पराया धन है, पराया धन, पराये धन पर हम नजर नहीं रख सकते, सेलर इसे अपनी जेब में नहीं रख सकता। 98 सेलर का पैसा, दो रुपए गवर्नमेंट का पैसा साहब, वो तो गवर्नमेंट को आपको देना पड़ेगा। यहां पर देखो ना बेटा, इंसिडेंस ऑफ टैक्स यानी जो मार पड़ी थी वो क्या कर दी बोलो? शिफ्ट कर दी। जो बर्डन था, बर्डन बोझ, जो बोझ था कांधों पे, सर पर, वो क्या कर दिया बोलो? वो शिफ्ट कर दिया किसके ऊपर? परचेजर के ऊपर। आई होप आपको समझ में आया। और एक चीज आपको नजर आ रही होगी, एक चीज आपको बोलो क्या आ रही होगी बेटा, एक चीज आपको नजर आ रही होगी कि यहां पर टैक्स का पेमेंट हो तो रहा है गवर्नमेंट को, लेकिन डायरेक्टली हो रहा है कि इनडायरेक्टली? अरे बोलो बोलो, डायरेक्टली हो रहा है कि इनडायरेक्टली? देखो इनडायरेक्ट है, इसने इसको दिया और इसने गवर्नमेंट को दिया, यानी कि साहब पेमेंट तो हो रहा है लेकिन इनडायरेक्टली हो रहा है। यहां पर जिसको देना है वो डायरेक्ट गवर्नमेंट को नहीं दे रहा, वो सेलर को दे रहा है और गवर्नमेंट सेलर को पकड़ रही है। और इसीलिए बेटा इस सिस्टम का नाम पड़ गया बोलो क्या, आईडीटी, जो आप प्यार से बोलते हो शॉर्ट फॉर्म में Indirect Taxes. और यही है हमारा सिलेबस और यही है हमारा पार्ट इस कोर्स का मुद्दा जो हमें यहां पर डिस्कस करना है। इस कोर्स के अंदर हमें यही डिस्कस करना है, ये पूरा का पूरा बैच बेटा हम यही डिस्कस करते रहेंगे, Indirect Tax. बोलो हाँ कि ना? हाँ साहब, Indirect Tax, इसका नाम Indirect Tax. तो सर उसका नाम क्या था बेटा? इसका नाम पड़ गया इनकम टैक्स तो था, इसका नाम पड़ गया Direct Tax, क्योंकि यहां पर पेयर भी वही है जिसकी लाइबिलिटी है। यहां पर लाइबिलिटी गवर्नमेंट ने बोली साहब जिम्मेदारी तेरी है, अब तू लेके दे। अब जो ले रहा है, जिससे ले रहा है, वो बन गया पेयर। तो पेमेंट किसकी जेब से जा रहा है साहब? परचेजर। और लाइबिलिटी किसकी बन गई बोलो? सेलर। बिल्कुल सिंपल सी बात थी और सिंपल से शब्दों में मैंने समझाने की कोशिश करी। और इसी से ही बेटा हमने एक नया नामकरण कर लिया कि टैक्सेस दो प्रकार के होंगे, पहले हमने उनका नाम समझाया था, बट अब हमने उनकी कैटेगरी को समझा। पहले हमने क्या समझा? नाम। नाम में हमने क्या देखा कि साहब जो इनकम के बेस पर होगा वो बनेगा इनकम टैक्स, और जो सेल्स के बेस पर होगा वो बनेगा सेल्स टैक्स। बोलो हाँ क्या ना? यस सर। लेकिन बाद में हमने उनकी कैटेगरी को समझा, बाद में हमने उनकी कैटेगरी को समझा, और कैटेगरी क्या थी? कैटेगरी थी कि जो डायरेक्टली पे होगा, जो डायरेक्टली पे होगा वो बनेगा Direct Tax, और जो इनडायरेक्टली पे होगा, और जो बेटा इनडायरेक्टली पे होगा वो बनेगा Indirect Tax. यानी कि प्यार से बोल सकते हैं डीटी और प्यार से बोल सकते हैं आईडीटी। बोलो हाँ कि ना? मजा आया? मजा आया कि नहीं आया जरूर बताना मुझे आप लोग मैसेज करके। हाँ सर बहुत मजा आया। बेटा इंटरेक्शन ऐसा होता है ऑनलाइन फॉर्मेट के अंदर कि हम नहीं देख पाते आप लोगों को, बट आप लोग तो हमें देख सकते हैं ना। हम आपको नहीं देख सकते बट आप हमें देख रहे हो, तो आपका ये कर्तव्य बनता है, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है मेरा बच्चा, मेरा अच्छा बच्चा, कि आप मुझे मैसेज करके ज़रूर बताएं कि आपको lecture कैसा लग रहा है। जब तक आप मुझसे मिलेंगे नहीं, देखो मैं तो क्या कैमरे के सामने बैठा हूँ, मेरे सामने कुछ बच्चे हैं और बाकी आप लोगों के लिए कैमरा है। आप लोगों को क्या करना है सब, आप लोगों को मेरे से कनेक्ट होना है ताकि मुझे पता चले कि इतने सारे बच्चे मुझे देख रहे हैं। तो बड़ा मज़ा आता है साहब पढ़ाने में, और ज़्यादा खुशी होती है और ज़्यादा जोश आता है पढ़ाते वक्त जब पता चलता है कि साहब इतने अच्छे अच्छे बच्चे और इतने सारे बच्चे हमें सुन रहे हैं और हमें देख रहे हैं। वेरी गुड, आगे चलें। हाँ सर आगे चलो फटाफट से बेटा, वापस बुक से बुक पे आ जाओ। प्रिंट आउट आपके पास होगा तो प्रिंट आउट ओपन कर लो, और जो बच्चे मोबाइल में इसे पीडीएफ को खोलकर बैठे हैं वो मोबाइल में देख सकते हैं। आज बेटा मैं आपको रीड कराता हूँ फटाफट से। सारे बच्चे यहाँ आएंगे, अच्छे बच्चे, और देखेंगे मैं आप लोगों को क्या रीड करा रहा हूँ। मैं आप लोगों को रीड करा रहा हूँ बेटा Direct Tax और Indirect Tax. देखो दिखाई दे रहा है हेडिंग? हाँ सर दिखाई दे रही है, Direct Tax and Indirect Tax, है ना? हाँ सर। देखो क्या लिखा हुआ है, the person paying paying the tax to the government directly bears, bear मतलब झेलना, क्या झेलना? इंसिडेंस ऑफ टैक्स, यानी टैक्स की मार। तो टैक्स की मार उसे ही पड़ रही है जिसे पे करना है साहब। Direct Tax के अंदर यही तो होता है, पे कौन करता है? पे वही करता है जो बियर करता है, जो झेलता है वही देता है इनकम टैक्स के अंदर। हमने देखा था ना अभी अभी। हाँ सर। इन अदर वर्ड्स क्या बोल सकते हैं sir? Payer of tax and sufferer of tax is the one and the same, is one and the same. जिसको देना है और जिसको झेलना है, payer and sufferer is the one and the same. लेकिन इसके अगेंस्ट अगर बात करूं मैं बेटा Indirect Tax की, तो देखो वहां क्या लिखा है, वहां लिखा है the person paying the tax to the government collects the same.
collects the same. साहब मामला बदल गया। The person paying the tax to the government collects the same from the ultimate consumer. भैया यूसेज बेसिस पे टैक्स लगाना है, यूसेज बेसिस पर। यूज करोगे तो खरीदना पड़ेगा, खरीदोगे तो कोई ना कोई बेचेगा, और जो बेचेगा वही कलेक्ट करेगा। यानी कि जो पेइंग है, paying paying the person paying, जो दे रहा है वो कलेक्ट कर रहा है। क्या बोला मैंने? जो दे रहा है वो कलेक्ट कर रहा है। समझे कि नहीं समझे? समझे साहब। Thus the incidence of tax, क्या बोला मैंने? Thus the incidence of tax. Incidence का मतलब होता है टैक्स की मार, टैक्स का बोझ, उस बोझ को, उस मार को शिफ्ट कर दिया गया साहब, शिफ्ट कर दिया गया, shifted to the other person. दूसरे इंसान को बोलो क्या कर दिया गया, दूसरे इंसान को बोलो बेटा शिफ्ट कर दिया गया, उसको नाम दिया गया Indirect Tax. और आपको दिख भी रहा है मेरे प्यारे भाई बहनों कि Indirect Tax मतलब कि डिफरेंट तरीके से, इनडायरेक्ट तरीके से उसे दिया जा रहा है। I hope it's all the way clear to you. पक्का बेटा? हाँ सर पक्का। आगे चलें, आगे चलो सर। देखो जैसा कि मैंने आपको बोला था, ये लगता है बेटा second number point income base. किसके ऊपर? Income base. समझ में आया? हाँ सर। यानी कि बेस यहां पर क्या रहेगा टैक्स देने का? इनकम। जितनी ज्यादा होगी इनकम उतना ही ज्यादा लगेगा टैक्स, जितनी कम होगी इनकम उतना कम लगेगा टैक्स। हमने एग्जाम्पल लेकर समझा था कि जितना जितना लेवल पर टैक्स इनकम बढ़ती जाएगी टैक्स भी आपका बढ़ता चला जाएगा। तो जिस भी रेंज में आप फॉल करोगे उस रेंज की इनकम पर उस रेंज की रेट अप्लाई होगी। और यहां लिखा है साहब, एक वर्ड आ रहा है आप लोगों के सामने, बहुत ही बड़ा शब्द है, और वो है सप्लाई। क्या है बोलो? Supply based taxes. Sir आपने तो सप्लाई बोला ही नहीं। अरे बेटा दो मिनट के लिए देखो, मेरे पे विश्वास है ना? हाँ सर आप पे विश्वास है। दो मिनट के लिए सप्लाई को भूल जाओ। क्या बात कर रहे हो सर? हाँ, ये सप्लाई क्या है मैं आप, आपको समझाऊंगा। दो मिनट के लिए सप्लाई को हटा के लिख दो सेल बेस्ड टैक्स। क्या बोला मैंने? सेल बेस्ड टैक्स, बस इतना से लिख दो। सही बोला ना? सेल बेस्ड ही तो था। हाँ, सप्लाई का मतलब बेटा मैं बता रहा हूं आपको चार क्लास लग जाएगी, मैं बता रहा हूं आपको पूरा चैप्टर है। सप्लाई एक शब्द के ऊपर, एक इतने से छोटे से शब्द के ऊपर, सप्लाई के ऊपर हमारे पास में पूरा चैप्टर है। चार क्लास लग जाएगी सप्लाई समझाने में, आप टेंशन मत लो, इतना डिटेल में समझाऊंगा सप्लाई। लेकिन अभी इसको बेसिक फंडामेंटल बेटा, जो कहते हैं ना अपन नींव बना रहे हैं, क्या बना रहे हैं? नींव। घर बनता है तो घर बनने से पहले क्या बनती है बोलो? नींव बनती है। इसलिए मैं सिर्फ बेस बनाकर आप लोगों को दे रहा हूं, तो इसलिए आपको समझना पड़ेगा अभी for the time being sale based tax. तो सेल होगी तो टैक्स लगेगा, यहां पर इनकम कम होगी तो टैक्स लगेगा बेटा, इधर सेल होगी तो टैक्स लगेगा। Point number three, Rates of taxes are different from person to person. बिल्कुल सही बोला ना मैंने। यहाँ पर रेट जो होते हैं बेटा वो क्या होते हैं, डिफरेंट होते हैं। बहुत सिंपल सी बात है, जो बंदा ढाई लाख से कम कमाएगा उस पर कोई रेट लगेगा ही नहीं, जो ढाई लाख से ज्यादा कमाएगा लेकिन पांच लाख तक ही कमाएगा उस पर पांच परसेंट, जो पांच लाख से ऊपर कमाएगा उस पर बीस परसेंट, जो दस लाख से ऊपर कमाएगा उस पर तीस परसेंट टैक्स लगेगा। यानी कि रेट क्या कर रहा है बताओ, डिफर कर रहा है कि नहीं कर रहा है? Person to person, person to person differ कर रहा है। लेकिन इधर तो बेटा सबके सबके गाल पर बराबर तमाचा पड़ेगा, सबके ऊपर बराबर बोझ आएगा टैक्स का। बोलो हाँ कि ना? हाँ sir. Rate of duties are not differing from person to person. साहब आप झंडू बाम खरीदो चाहे मैं झंडू बाम खरीदूं, आप चाहे जैकेट खरीदो चाहे मैं जैकेट खरीदूं, ठंड का टाइम है साहब, जैकेट का एग्जांपल ले लेते हैं। आप वुलन क्लॉथ खरीदो, आप कोई बढ़िया सी कार खरीदो, बेटा आप खरीदो चाहे मैं खरीदूं, दोनों से ही बराबर टैक्स वसूला जाएगा। लेकिन आप दो करोड़ कमाते हो, मैं साहब पांच लाख कमाता हूं, तो दोनों पे अलग अलग टैक्स लगेगा। यानी यहां पर tax person to person differ करता है। सर कहां पर? यहां पर बेटा, यहां पर Direct Tax के अंदर क्या करता है, पर्सन टू पर्सन डिफर करता है। लेकिन यहां पर Indirect Tax के अंदर बेटा वो पर्सन टू पर्सन डिफर नहीं करता। बोलो हाँ क्या ना? बिल्कुल सर। नेक्स्ट आ रहा है बेटा entire revenue goes to central government, और यहां कुछ और आ रहा है। इस पॉइंट को हम समझेंगे थोड़ी देर बाद, ठीक है सर। तो यहां पर हम लिख देंगे साहब, क्या लिख देंगे, पेंडिंग। यहां पर हम लिखेंगे इस पॉइंट के आगे, this point is all together बेटा पेंडिंग। सर क्यों पेंडिंग कर रहे हो? बेटा कुछ चीजें हैं जो मुझे आपको आगे आने वाले चैप्टर में समझानी है, ठीक है, इसी चैप्टर में आगे समझानी है। तो वो समझाने के बाद ये आपको ज्यादा क्लैरिटी से समझ में आएगा, इसलिए मैं आपको इस पॉइंट को बाद में समझाऊंगा। पहले डिटेल में मैं आपको समझाऊंगा कि टाइप्स ऑफ गवर्नमेंट कैसे होती है इंडिया के अंदर, किस तरह से गवर्नमेंट बनती है और किस तरह से gst को इंप्लीमेंट किया गया, gst लाया गया, यानी कि Indirect Tax लाया गया। वो सब समझाने के बाद आपको ये पॉइंट एकदम क्रिस्टल क्लियर तरीके से समझ में आएगा। इसके बाद वाला पॉइंट भी बेटा आपको छोड़ना पड़ेगा, यानी कि दो पॉइंट यहाँ पर आपके पेंडिंग रहेंगे। बोलो हाँ क्या ना? हाँ, बस दो पॉइंट आपको पेंडिंग रखने, उसके बाद आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। इधर आओ, अगले पॉइंट पर आओ। अगला पॉइंट क्या बोल रहे हैं? अगला पॉइंट बोल रहे हैं साहब कि Direct Tax जो होता है वो होता है प्रोग्रेसिव इन नेचर। बेटा दो वर्ड पढ़े होंगे आपने, कितने वर्ड पढ़े होंगे? दो वर्ड पढ़े होंगे। एक होता है प्रोग्रेसिव इन नेचर, एक होता है रिग्रेसिव इन नेचर। कितने वर्ड होते हैं? दो वर्ड होते हैं। एक होता है प्रोग्रेसिव इन नेचर, एक होता है regressive in nature. Progressive in nature का मतलब होता है बढ़ते हुए, कैसे हुए? बढ़ते हुए। और रिग्रेसिव का मतलब होता है सब पर बराबर।
बढ़ते हुए progressive in nature, high rate of taxes for people having higher ability to pay, यानी कि जिनकी एबिलिटी टू पे ज्यादा है उन पर ज्यादा रेट लगाए जाएंगे। और वही हो रहा है इनकम टैक्स में। अपन ने क्या देखा था, यही देखा था ना, जो दो करोड़ कमा रहा है उस पर तीस परसेंट, और जो ढाई लाख कमा रहा है उस पर कुछ भी नहीं, जो पांच लाख कमा रहा है उस पर अकॉर्डिंगली पांच परसेंट। तो जैसे जैसे कम है साहब वैसे वैसे रेट भी कम है, जैसे जैसे इनकम बढ़ेगी वैसे वैसे टैक्स का रेट भी प्रोग्रेस करेगा। तो प्रोग्रेसिव इन नेचर है। बोलो क्या है? प्रोग्रेसिव इन नेचर। लेकिन उसी के अगेंस्ट बेटा इधर आएगा रिग्रेसिव, यानी कि सब पर समान तरीके से सबकी बारह बजाई जाएगी, सबको बराबर तरीके से रगड़ा जाएगा। रिग्रेसिव इन नेचर बेटा, all consumers equally bear the burden, सब पर बराबर बर्डन दिया जाएगा, चाहे मुकेश अंबानी हो चाहे कोई छोटा सा फकीर हो, दोनों पर बराबर तरीके से ही टैक्स लगाया जाएगा। देख सकते हो बेटा यहाँ पर इस डायग्राम के अंदर एक छोटा सा डायग्राम मैंने यहाँ पर आपको बना के दिया कि मिस्टर एक्स अगर गवर्नमेंट को पे करेगा तो बेटा उसी को झेलना पड़ेगा और इसी को पे करना पड़ेगा, जबकि उसके अगेंस्ट इधर देखो आप क्या लिखा मैंने, रेसिपिएंट, एक नया शब्द आप लोगों के सामने आया, इसे बहुत डिटेल में समझेंगे। रेसिपिएंट, इधर आया सप्लायर। अभी के लिए समझ लो सप्लायर मतलब बेचने वाला, रेसिपिएंट मतलब खरीदने वाला। अभी समझ लो बायर और सॉरी सेलर और बायर, इधर लिख लो सेलर और इधर लिख लो बायर, ठीक है। हाँ अभी देखो मेरी बात सुनो, इसने बदले में क्या लिया, गुड्स एंड सर्विसेज, तो इसको क्या देना पड़ेगा साहब, कंसिडरेशन देना पड़ेगा, पेमेंट करना पड़ेगा। और बेटा जो पेमेंट होगा उसके अंदर टैक्स का अमाउंट इन्वॉल्व होगा, जो पेमेंट होगा उसके अंदर टैक्स का अमाउंट इन्वॉल्व होगा, और वही टैक्स का अमाउंट किसको दे दिया जाएगा बोलो, गवर्नमेंट को दे दिया जाएगा। वही टैक्स का अमाउंट गवर्नमेंट को दे दिया जाएगा सप्लायर के द्वारा, यानी कि सेलर अंकल के द्वारा। तो I hope बेटा इसको डायग्राम से भी आप लोगों को डिफरेंशिएशन मिल रहा होगा, और वो डायग्राम से डिफरेंशिएशन ये मिल रहा होगा कि साहब इनकम टैक्स के अंदर जो कमाएगा वही देगा, जबकि Indirect Tax यानी कि gst के अंदर, सेल्स टैक्स के अंदर, वैट के अंदर जो खरीदेगा वो नहीं देगा, वो तो सिर्फ सेलर को देगा। गवर्नमेंट को कौन देगा, गवर्नमेंट को देगा सेलर, यानी इनडायरेक्ट तरीके से वो चीज गवर्नमेंट के पास पहुंचाई जाएगी। और लास्टली पॉइंट जो बेटा आपके पास में आ रहा है, वो लास्ट पॉइंट कौन सा आ रहा है बताओ सारे अच्छे बच्चे, वो लास्ट पॉइंट आ रहा है बेटा आपके पास में कि ये इनकम बेस्ड टैक्स है। बताओ कौन सा बेस्ड टैक्स है साहब, इनकम बेस्ड टैक्स है, इसलिए इसका बेस्ट एग्जाम्पल कौन सा है, इनकम टैक्स, सिंपल। और क्योंकि ये गुड्स एंड सर्विसेज बेस्ड है, इनडायरेक्ट सिस्टम है, सेल्स के ऊपर लगता है, इसलिए बेटा इसका बेस्ट एग्जांपल आज की तारीख में अगर आप बात करोगे तो हम सेल्स टैक्स नहीं बोलते, वैट नहीं बोलते, आज की तारीख में हम बोलते हैं बेटा gst. क्या बोलते हैं, gst. और नीचे आपको दिखाई दे रहा होगा कस्टम ड्यूटी।
जैसे कि मैंने शुरुआत में lecture चालू हुआ था तब आपको बताया था कि कस्टम्स नाम का एक टैक्स और लगता है, वो भी सिलेबस का पार्ट है, उसे भी कवर कर कर चलेंगे। तो दो Indirect Taxes आपको नजर आ रहे हैं, एक आ रहा है gst नजर में, एक आ रहा है कस्टम नजर में। डरने की जरूरत नहीं है, दोनों को ही इतना ढाप धाप के पढ़ेंगे, धाप धाप के पढ़ेंगे कि आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। बोलो हाँ के ना? हाँ साहब। तो सिंपल सी बात मुझे नजर आ रही है बेटा, और वो ये नजर आ रही है कि मैंने निपटा लिया। बोलो क्या निपटा लिया? डिफ्रेंसिएशन दोनों के बीच में इन डिटेल तरीके से समझ लिया। Direct Tax हो और Indirect Tax हो, दोनों के बीच का डिफरेंस एकदम क्रिस्टल क्लियर तरीके से मुझे क्लियर यहाँ पर हो जाता है। ओके सर, यहाँ तक किसी बच्चे को कोई प्रॉब्लम है क्या? नहीं सर, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। इसके बाद बेटा अपन क्या डिस्कस करने वाले हैं? इसके बाद डिस्कस करने वाले हैं अपन features, features of indirect taxes. बोलो features of indirect taxes. Sir वो मेमोरी टेक्निक बाकी है, मुझे पता है बेटा, मुझे पता है ये मेमोरी टेक्निक बाकी है, ये मैंने अभी तक नहीं पढ़ी है। बिंगर, बिंगर मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगा। ये सारे के सारे पॉइंट जितने भी पढ़े ना अपन ने, देखो ये वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट, इनकम बेस वाला पॉइंट, ये दो पॉइंट मैंने पेंडिंग रखे, ये वाला पॉइंट, एग्जाम्पल, प्रोग्रेसिव, ये सब कुछ इस बिंगर में आपके कवर हो जाएगा, इस मेमोरी टेक्निक के अंदर ये सब कवर हो जाएगा। लेकिन, लेकिन आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। एक बार मैं ये दो पॉइंट कवर कर दूं, थोड़ा सा नीचे जाएंगे इस चैप्टर में, जैसे जैसे नीचे पहुंचेंगे वैसे वैसे हम कॉन्सेप्ट समझेंगे, उसके बाद ये दो पॉइंट आपको अपने आप समझ में आ जाएंगे और उसके बाद वो मेमोरी टेक्निक में डिस्कस कर कर चलूंगा। फॉर द टाइम बीइंग हम आगे चलते हैं और डिस्कस करते हैं बेटा फीचर्स ऑफ Indirect Taxes. क्या डिस्कस कर रहे हैं भाई, क्यों टेंशन ले रहे हो, मैं हूं ना, आ जाओ। फीचर्स ऑफ Indirect Taxes, कोई बच्चा टेंशन नहीं लेगा, कोई बच्चा नहीं सोचेगा साहब कैसे होगा क्या होगा, सब होगा और बहुत बढ़िया होगा, कोई टेंशन लेने की बात नहीं है। मैं बात कर रहा हूँ फीचर्स ऑफ Indirect Taxes की, मतलब, मतलब सर Indirect Taxes की कैरेक्टरिस्टिक्स। वो नहीं पढ़ते थे अपन बचपन में, इलेवेंथ स्टैंडर्ड में, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में, वही बात निकल कर आ रही है दोस्त। उसी फीचर्स की बात कर रहा हूं, उसी Indirect Taxes की कैरेक्टरिस्टिक्स की बात कर रहा हूं। ओके सर, देखो पहली कैरेक्टरिस्टिक आपको क्या नजर आ रही है बेटा, an important source of revenue. बोलो an important source of revenue. अब इसमें से क्या समझाऊं मैं, ये ऑलरेडी मैं आपको डिटेल में समझा चुका हूं, है ना। इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ रेवेन्यू कैसे है सारे बच्चे बताएंगे। Important source of revenue, government बेटा अगर टैक्स नहीं लगाएगी तो राजा साहब टेंशन में आ जाएंगे, याद करो बताया था ना मैंने। हाँ, तो यहाँ पर रेवेन्यू का आना बहुत जरूरी है क्योंकि इसका यूज होने वाला है किसके अंदर, पब्लिक सर्विसेज के अंदर। किसके अंदर बोलो, पब्लिक सर्विसेज के अंदर। तो देखो बेटा, it's a major source of revenue. और देखो क्या लिखा हुआ है, वर्ल्ड वाइड। ऐसा नहीं है साहब सिर्फ भारत में लगता है, वर्ल्ड वाइड लगता है। और यहाँ तक कि इंडिया के अंदर तो साहब, इंडिया के अंदर तो साहब it contributes more than 50% of the total tax.
तो टोटल टैक्स के 50% से भी ज्यादा हम इन इससे gst यानी कि Indirect Tax से कवर कर कर चलते हैं। बोलो समझ में आया कि नहीं आया? तो पहला पॉइंट सिंपल सा क्या हो गया बेटा, it's an important source of revenue. ये नहीं आएगा तो गवर्नमेंट नहीं चल पाएगी। पूरे विश्व में बहुत ही मेजर सोर्स ऑफ रेवेन्यू रहता है ये हर सरकार के लिए, और भारत के अंदर ये 50% से भी ज़्यादा कंट्रीब्यूट कर कर चलता है। सारे टैक्सेस का 50% अकेला Indirect Tax कंट्रीब्यूट कर कर चलता है। ठीक है, ये पॉइंट समझ में आया? हाँ, अगला पॉइंट और भी आसान है, देखो ये ऑलरेडी मैंने आपको समझा दिया, regressive in nature. Indirect tax की बात हो रही है, Direct Tax होगा तो progressive in nature, indirect tax होगा तो regressive in nature. Generally the indirect taxes are regressive. बेटा Indirect Taxes क्या होते हैं? रिग्रेसिव होते हैं ना। The rich and the poor, Mukesh Ambani हो चाहे छोटा सा फकीर हो, have to pay the same rate of indirect tax on commodities of consumption. जैसे जैसे कंजम्पशन करोगे, खरीद के खाओगे, जो भी खरीद के खाओगे उस पर चाहे मुकेश अंबानी खा रहा हो चाहे कोई फकीर खा रहा हो, दोनों को बराबर टैक्स देकर चलना पड़ेगा मेरे दोस्त। अगला पॉइंट आ रहा बेटा, अगला point, your next point, features of indirect taxes में थर्ड फीचर की बात कर रहे हैं, थर्ड कैरेक्टरिस्टिक की बात कर रहे हैं, शिफ्टिंग ऑफ बर्डन। जैसा कि मैंने बोला था, नाम ही बताता है Indirect Tax है। साहब नहीं पकड़ सकते थे एक एक इंसान को, इसलिए सेलर को पकड़ना पड़ा, और सेलर को बोला तू जाने तेरा काम जाने, तेरे को कलेक्ट करना है किससे, परचेजर से, तेरे को कलेक्ट करना है परचेजर से। एक बार तूने परचेजर से कलेक्ट कर लिया, उसके बाद तेरे को ये टैक्स हमको देना पड़ेगा। यानी कि बेटा मैं ये कह सकता हूं क्या कि जो सेलर है वो अपना बर्डन शिफ्ट कर रहा है। बस वही चीज यहां पर लिखी हुई, it's a clear shifting of tax burden in respect of indirect taxes. Clear shifting of tax burden, बोलो clear shifting of tax burden. ठीक है, ये हम ऑलरेडी अभी ऊपर जब हमने डिफरेंस देखा था तब देखा था ना शिफ्टिंग ऑफ टैक्स बर्डन, ये रहा देखो, ये रहा शिफ्टिंग ऑफ टैक्स बर्डन, ये भी हमने देखा था। सर कहाँ देखा था? ये रहा, ये जो टैक्स बर्डन होता है, जो इंसिडेंस होता है बेटा, उसे क्या कर दिया जाता है बोलो, उसे शिफ्ट कर दिया जाता है। जी हाँ सर, समझ में आ गया। आगे चले, हाँ सर। अब आ रहा है बेटा अगला पॉइंट, क्या बोल रहा है, no perception of a direct pinch. मैंने चूंटियां काट लिया, चूंटियां काट ली ना, क्या बोलते हैं बेटा उसको, ऐसे, ये देखो ऐसे काटते ना, आ, फिर आपके तो छोड़ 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 छोड़, अपने दोस्त की चूंटियां काट लेता, सेम पिंच, क्या बोलते हैं, सेम पिंच। यानी साहब यहां पर जो बेचने वाला है उसने आपका चोटियां काट लिया, आपके चींटी काट ली, चींटी काट ली और आपको पता भी नहीं चला। No perception of direct pinch, directly आपको काटा गया है साहब, चोटियां चींटी काटी गई है और आपको पता भी नहीं चला। जैसा कि मैंने बोला था 100 रुपए में 2 रुपए आपको पता भी नहीं चलेगा, टैक्स के आप दे दोगे।
आपकी कॉस्ट 98 थी, आपको देना 98 था, लेकिन आपसे 100 रुपए लिए गए, आपको पता भी नहीं चला बेटा। कॉस्ट में इंक्लूडेड होता है जिसे आप बोलते हो एमआरपी, जिसे आप बोलते हो एमआरपी, उस एमआरपी के अंदर टैक्स जुड़ा हुआ होता है। देखो बेटा यहाँ पर हमने एग्जाम्पल लिया है क्या, देखो नाइन्टी रुपीज़ अगर टोटल कॉस्ट थी तो उसमें टेन रुपीज़ अगर टैक्स का अमाउंट था तो आपने हंड्रेड रुपीज़ दिए। आपको पता है साहब ये चीज़ तो हंड्रेड रुपीज़ में ही मिलती है, हंड्रेड रुपीज़ ही देने हैं, लेकिन उस हंड्रेड रुपीज़ के अंदर टैक्स का अमाउंट भी कलेक्ट कर लिया जाता है सरकार के द्वारा, गवर्नमेंट के द्वारा। तो there is no perception of direct pinch, पता ही नहीं चलता साहब और आपकी चींटी कट जाती है। पक्का? हाँ सर। अगला क्या आ रहा है दोस्त? अगला आ रहा है इन्फ्लेशनरी, अगला आ रहा है इन्फ्लेशनरी। ये पॉइंट बेटा मैं आपको अगला एक पॉइंट समझाने के बाद समझाऊंगा, यानी पॉइंट नंबर सेवन है ना, ये रहा। देखो अगला पॉइंट दिख रहा है आप सभी को, ये पॉइंट नंबर सेवन कर लेंगे। उसके बाद क्या समझेंगे हम, इस पॉइंट को समझेंगे, इन्फ्लेशनरी वाले पॉइंट को ज्यादा बेटर तरीके से समझ में आएगा अगर आपने एक बार पॉइंट नंबर सेवन समझ लिया तो। तो इसलिए फॉर द टाइम बीइंग इसको हम क्या रखेंगे बोलो, पेंडिंग रखेंगे। और उसके बाद फाइनली लास्ट पॉइंट आ रहा है बेटा आपके पास, और वो आ रहा है taxes on commodities and services. बोलो किसके ऊपर टैक्सेस है? Taxes on commodities and services. तो it is levied on commodities at the time of purchase और सेल और इंपोर्ट एक्सपोर्ट। तो अभी के लिए इंपोर्ट एक्सपोर्ट क्या होता है उसे छोड़ दो बेटा, बहुत डिटेल में समझाऊंगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अभी तो ये समझ लो कि साहब जो कमोडिटीज होती है ना, जैसे बोला था ना मैंने, राजा साहब ने क्या बोला था, राजा साहब ने ये बोला था साहब कि ये हमारे रिसोर्सेज को यूज कर रहे हैं। तो मैंने क्या बोला था, रिसोर्सेज को यूज करने के लिए पहले रिसोर्सेज को खरीदना पड़ता है। हाँ, कुछ रिसोर्सेज हैं जो आप डायरेक्ट तरीके से यूज कर सकते हो बिना खरीदे हुए, जैसे कि रोड हुई, ब्रिज हुआ, लेकिन बेटा वहां पर भी आपको टोल टैक्स तो देना पड़ता है ना, टोल टैक्स तो देना पड़ता है। अब टोल टैक्स के ऊपर अगर टैक्स लगा दे, टोल टैक्स तो खुद ही टैक्स है ना, उसके ऊपर टैक्स थोड़ा लगा सकते हैं, लेकिन बेटा अगर लग तो जाता है ना, क्योंकि सर्विस है, सोच के देखो ना, वो आपको रोड यूज करने की सर्विस दे रहे हैं, आप रोड का इस्तेमाल कर रहे हो और उस रोड का इस्तेमाल करने के लिए पैसे दिया आपने, तो इसमें भी टैक्स तो लगना चाहिए। हालांकि लगता है कि नहीं लगता है ये अपन बाद में देखेंगे, लेकिन अभी के लिए समझो बेटा कि वो भी सर्विस है, वो भी आप यूज कर रहे हो तो उसको भी आपको पैसे देके खरीदनी पड़ेगी। सड़क सुविधा इस्तेमाल करने के लिए भी पैसे तो देने पड़ेंगे। बोलो हाँ कि ना? हाँ साहब। टैक्स लगता है कि नहीं लगता बात की बात है, लेकिन मेरा पॉइंट था कि जो gst है वो इनकम पर नहीं कमोडिटी पर लगता है, बस इतना सा पॉइंट था। तो देखो बेटा अपन ने कितने पॉइंट्स यहाँ पर कवर कर लिए, अपन ने पॉइंट कवर कर लिए साहब यहाँ पर सिक्स पॉइंट्स। कितने points? Six points. We have covered on and around six points. Okay yes sir. और अभी सिक्स पॉइंट्स याद कराने की जिम्मेदारी किसकी? ये सिक्स पॉइंट्स याद कराने की जिम्मेदारी मेरी, और इसलिए बेटा मैं सिक्स पॉइंट आपको एक शानदार मेमोरी टेक्निक से याद कराने वाला हूं, इसलिए सारे बच्चे मेरे साथ आएंगे और पढ़ेंगे। एसआरएस ने क्या पिक खिंचवाई बेटा, एसआरके होता है उसको हमने कर दिया एसआरएस, यानी अगर शाहरुख खान, शाहरुख खान कोई पिक खिंचवाता है, कोई पिक क्लिक करता है, पिक्चर क्लिक करता है, बोलो क्या क्लिक करता है? पिक्चर क्लिक करता है। शाहरुख खान अगर कोई पिक्चर क्लिक करता है तो हमने उसको कर दिया शाहरुख खान का क्या कर दिया बोलो एसआरएस।
कर दिया और बोला कि भाई एसआरएस ने क्या खिंचवाई, एसआरएस ने पिक खिंचवाई। तो ये मेमोरी टेक्निक बन गई बेटा आपकी एसआरएस की पिक, ठीक है। हाँ सर ठीक है। तो एसआरएस की पिक के अंदर क्या दिखाई देंगे बोलो, एसआरएस की फोटो में आपको क्या दिखाएगा, एसआरएस की कैरेक्टरिस्टिक्स। एसआरएस में एसआरके को बोल रहा हूं, ठीक है ना। तो यहाँ पर हमारी मेमोरी टेक्निक में आपको क्या कर लेना है, एसआरएस कर लेना है। अब एसआरएस के अंदर एसआरएस की कैरेक्टरिस्टिक तो दिखेगी भाई। शाहरुख खान की फोटो में क्या दिखेगा, शाहरुख खान छोटा है कि मोटा है कि पतला है कि गोरा है कि काला है, उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स दिखेंगी। और इसलिए यहाँ पर भी हम Indirect Tax की क्या डिस्कस कर रहे हैं, Indirect Tax की हम कैरेक्टरिस्टिक्स डिस्कस कर रहे हैं। इसलिए मेमोरी टेक्निक आपको हमेशा याद रहेगी अब कि कैरेक्टरिस्टिक्स जो थी साहब वो शाहरुख खान की थी, यानी कि मेमोरी टेक्निक थी एसआरएस की फोटो यानी कि एसआरएस की पिक। और एसआरएस की पिक बेटा आ जाओ मेरे साथ साथ फटाफट बताता हूं। पहला है एस मतलब सोर्स ऑफ रेवेन्यू, पहला एस है सोर्स ऑफ रेवेन्यू, दूसरा है रिग्रेसिव इन नेचर, तीसरा है shifting of burden. Important source of revenue, regressive in nature, shifting of burden, कोई दिक्कत नहीं सर। अगला पी, बेटा पी से आता है perception, no perception of direct pinch, no perception of direct pinch. I से आता है इन्फ्लेशनरी, आई से आता है इन्फ्लेशनरी, और सी से आता है taxes on commodities and services, C से आता है taxes on commodities and services. तो सारे बच्चे फटाफट से मेरे साथ साथ याद करेंगे और मुझे बताएंगे। इधर आओ, सारे बच्चे मुझे सुनाएंगे। सबसे पहला एस कौन सा था बेटा बताओ, सबसे पहला एस कौन सा था बेटा? अभी तो बताया था ना सोर्स ऑफ रेवेन्यू। हाँ सर याद आ गया। पहला एस कौन सा था? इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ रेवेन्यू। फिर था बेटा एस आर, आर से क्या था बोलो? रिग्रेसिव इन नेचर। आर से क्या था बोलो? Regressive in nature. वापस से एस था बेटा, वो था शिफ्टिंग ऑफ बर्डन। क्या था बोलो? Shifting of burden. S R S ने क्या क्या खिंचवाई? फोटो यानी कि पिक। ओके सर, क्या खिंचवाई बोलो बेटा? पिक खिंचवाई। फिर से था पी, आई और सी। सारे बच्चे बताएंगे पी का मतलब था no perception of direct pinch, no perception of direct pinch. I का मतलब क्या था? अरे बताओ ना, इन्फ्लेशनरी। हालांकि ये पॉइंट समझना बाकी है, हमने पेंडिंग रखा है, इन्फ्लेशनरी। और सी का मतलब क्या था बेटा? फाइनली सारे बच्चे बता देंगे। सी का मतलब था taxes on commodities and services, यानी कि साहब कमोडिटीज एंड सर्विसेज। बोलो हाँ के ना? हाँ सर। यानी कि बेटा यहाँ पर अपन ने क्या समझा? यहाँ पर अपन ने मेमोरी टेक्निक समझी, कैरेक्टरिस्टिक समझी, फीचर्स समझे, बोलो किसके? Indirect Taxes के। और आई होप बेटा मैंने आपको याद भी करा दिए होंगे, ये पॉइंट्स मैंने आपको याद करवा दिए। प्राइमरी सोर्स ऑफ रेवेन्यू था 50% से ऊपर सेंट्रल गवर्नमेंट या गवर्नमेंट, कोई सी भी गवर्नमेंट, अभी सेंट्रल गवर्नमेंट मत बोलो, मैंने समझाया नहीं है, गवर्नमेंट बोलो तो गवर्नमेंट को 50% से ऊपर रेवेन्यू Indirect Tax से मिलकर चलता है। रिग्रेसिव है क्योंकि बेटा सब पर बराबर चलता है, रिच हो चाहे पुअर हो, everyone has to bear the incidence of tax. Shifting of burden बेटा, it's a clear shifting of burden, it's a clear shifting of incidence of tax from the seller to the buyer.
P, perception, no perception of direct pinch. The tax is included in the price of the commodity. The tax is included in the price of the commodity. That's why when paying the price of the commodity, you don't know that you have a direct perception. No, you don't know that you have a pinch, that you have a pinch. तो आपके पास में पिंच हो गया साहब, आपको पता ही नहीं चला। सो हम बोलेंगे no perception of direct pinch. Inflationary मैं समझाऊंगा। और फिर आता है commodities on services. As we very well know that indirect taxes are levied on the commodities and services used by the general public. बोलो हाँ के ना? हाँ सर, पक्का समझ में आ गया। तो बेटा ये पॉइंट आपका कौन सा मैंने डेवलप करके दे दिया, आपका मैंने फीचर्स करवा दिए यहाँ पर। बोलो क्या करवा दिए, यहाँ पर फीचर्स करवा दिए। और इसी के साथ लगभग लगभग टू आवर थर्टी मिनट्स यानी ढाई घंटे का हमारा बेटा आज का lecture था। आई होप फर्स्ट lecture इसलिए मैं जल्दी छोड़ रहा हूँ, अदरवाइज हमारा lecture जो होगा वो तकरीबन तकरीबन थ्री आवर्स का होगा, यानी हम एक lecture तीन घंटे का पढ़ेंगे। हो सकता है कभी कभी छोटा हो जाए, जैसे कि डेढ़ घंटे का या एक घंटे का, लेकिन ऑन एन एवरेज तीन घंटे का तो होगा। कभी तीन घंटे से थोड़ा ज़्यादा हो सकता है, कभी तीन घंटे से थोड़ा कम भी हो सकता है। कभी कभी हो सकता है, मैं फिर बता रहा हूँ कि क्लास बेटा एक घंटे की ही हो या डेढ़ घंटे की ही हो, यानी अबाउट वन आवर और one point five hour, but generally the class will gonna be of three hours. आज मैं जल्दी छोड़ रहा हूँ, हमारी पहली क्लास है। आई होप बेटा आप लोगों को डाइजेस्ट करने में भी टाइम लगेगा, क्योंकि बहुत सारा हमने आज पढ़ा। मेरे से सिर्फ एक ही प्रॉमिस करना है आपको, मैं यहाँ याद कराऊंगा, रिवाइज भी कराऊंगा, सब कुछ कराऊंगा, लेकिन घर से बस एक बार बेटा दस पंद्रह मिनट देकर पढ़कर आ जाना बस, और मुझे कुछ नहीं चाहिए। पंद्रह बीस मिनट लगेंगे बेटा, जितना भी मैं रोजाना पढ़ाऊंगा उसको रिवाइज करने के लिए बोलो कितना टाइम लगेगा, पंद्रह बीस मिनट लगेंगे। मैं चाहता हूँ एक बार पढ़कर आओगे और फिर मैं वापस रिवाइज करूंगा तो टू टाइम्स रिविजन हो जाएगा आपका। मैं चाहता हूँ आपको डबल बेनिफिट हो, डबल धमाका। बोलो क्या बोलेंगे, डबल धमाका है ना, तो डबल रिवीजन हो जाए बेटा, इसलिए आप अच्छे बच्चे हो ना? हाँ सर अच्छे बच्चे हैं, पढ़ के आएंगे सर, पढ़ के आएंगे। तो मिलते हैं बेटा आपसे अगले lecture के अंदर। Till then bye bye, tata, see you, bye बेटा, बाय।